Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा आपके लिए आपकी अंतरा बुक जो मैं पढ़ा रही हूँ उसका जो नया चैप्टर है naye ki janmakundli, ये एक चैप्टर लेकर आई हूँ। ये एक विचारों की, कहते हैं ना, ये बाढ़ टाइप का एक होता है जिसमें बहुत तरह के विचार निकल निकल के आते हैं और निबंध विधा में लिखा गया ये चैप्टर हमारे सामने, ये चैप्टर लिखा है हमारे सामने, ये जो निबंध लिखा है ये गजानन माधव मुक्तिबोध जी ने लिखा है। तो इनकी जो विधा है लिखने की, इन्होंने बहुत तरीके में लिखा है, लेकिन इनके जो लेख रहते हैं जो विचारों में बहुत प्रधानता रखते हैं, आपके सामने विचार करने के लिए जो लेकर आए हैं ये पुरानी मान्यताएं, जिनको हम बोलते हैं कि ये पुरानी हैं तो हम छोड़ देना चाहते हैं, मगर जो हमारे सामने नहीं, जिनको हम अपनाना चाहते हैं उन्हें हम पूरी तरीके से अपना भी नहीं पाते, उनके तर्क हम नहीं दे पाते कि ये किस लिए हैं, क्या हैं, क्यों हैं। तो ये तरीके से हमारे सामने एक विचार लेकर आए हैं, निबंध के तौर पर लिखा है, तो इसमें आपको जो पुराने विचार हैं वो और नए विचार जो हैं वो दोनों तरीके से मिलेंगे, और दूसरों एक जगह ऐसी आएगी जहां पर इन दोनों ही तरह के विचारों के आपस में मतभेद भी हमको दिखाई देंगे। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले पाठ का परिचय लेते हैं कि इस पाठ के अंतर्गत है क्या। naye ki janmakundli एक विचार प्रधान निबंध है। हमने कहा ना, विचार विचारों की एक बाढ़ टाइप की है इस तरीके इस पाठ में कि बहुत सारी चीजों का सोचना, सब कुछ, मतलब आप भी सोचने पे मजबूर हो जाएंगे कि हमने जो अपनाया हुआ है क्या वो हमारे लिए सही है या नहीं है। इस निबंध में लेखक ने व्यक्ति और समाज को बाहरी तथा आंतरिक परिवर्तनों को परिणाम स्वरूप प्राप्त चेतना को नए के संदर्भ में देखने की कोशिश की है। यानी कि मनुष्य हो या समाज हो, दोनों में ही परिवर्तन आते हैं। अब ये परिवर्तन आंतरिक भी होते हैं और बाहरिक भी होते हैं। तो जो परिवर्तन आ रहे हैं उसे नए की संदर्भ दिया। अब देखिए, इसको दिमाग में बैठाइएगा तभी आप पूरा पाठ समझ पाएंगे ये कि जो चीजें बदलती हैं, परिवर्तनशील होते हैं, भाई जीवन परिवर्तन का नाम है, तो मनुष्य और समाज में जो चीजें बदल रही हैं, चाहे वो परिवर्तन आंतरिक हो चाहे बाहरी हो, दोनों ही तरीके में जो परिवर्तन आया उसे लेखक ने नए के संदर्भ में नया नाम दिया है, उसको बस नया बोला है। लेखक का मानना है कि सांस्कृतिक, धार्मिक, राजनीतिक और साहित्यिक परिवर्तन के फलस्वरूप प्राप्त यथार्थ की वैज्ञानिक चेतना को ही नया मानना चाहिए। अब जो परिवर्तन हो रहे हैं उन्होंने नए बोले, लेकिन बात यह है कि नया हम माने क्या।
जो परिवर्तन है वो सांस्कृतिक हैं, धार्मिक हैं, राजनीतिक हैं या साहित्यिक हैं। जो कोई भी परिवर्तन हो रहे हैं उसे वैज्ञानिक खरी जो कसौटी होती है उसमें हम परख लें, तभी हमें उसे नया समझना चाहिए। ऐसे नहीं कि हमने हर परिवर्तन को नया समझ लिया, समझना उनको है जिसे हम पूरी तरीके से वैज्ञानिक दृष्टि से उसे परख लें, तब वो नया कहा जाएगा। लेखक के अनुसार संघर्ष एवं विरोध के निष्कर्ष को व्यवहारिकता में ना जीने के कारण ही हम पुराने को छोड़ छोड़ तो देते हैं। कहने का मतलब है संघर्ष करते हैं, हम विरोध करते हैं, कोई भी पुरानी चीज के लिए हम संघर्ष और विरोध करते हैं और पुराना कहते हुए हम उसे छोड़ देते हैं, किंतु नए को वास्तविक रूप में ही, ही अपना ही नहीं पाते। और नया जो है जिसको बोला गया है वैज्ञानिक तौर पे खरा करके, और उसे हम पूरी तरीके से अपना नहीं पाते। हम क्या करते हैं, पुराने को छोड़ भी देते हैं और नए को हम पूरी तरीके से अपना भी नहीं पाते। अब देखिए, पुराना और नया ये परिवर्तन की बात है, इसको ध्यान में रखिएगा। पुरानी चीजें जो चलती जा रही है वो चाहे सामाजिक हो, धार्मिक हो, राजनीतिक हो, सांस्कृतिक हो, साहित्यिक हो, किसी भी तरीके में हो, वो अगर बहुत समय से चली आ रही हैं तो वो पुरानी हो गई, उनको हमने छोड़ दिया। लेकिन नई चीजें जो बदली हैं लेकिन वो वैज्ञानिक खरी कोटि पे अगर सही उतरी हैं तो ही उनको नया समझा जाएगा। क्या है ये? लेखक को अपने मित्र को अत्यंत बुद्धिमान समझता है। लेखक जो हमारे हैं गजानन मुक्तिबोध, वो अपने मित्र को बहुत बुद्धिमान समझते हैं। मित्र की तार्किक विश्लेषण क्षमता अद्भुत है। तार्किक मतलब तर्क देना, किसी भी बात पर कोई तर्क प्रस्तुत करना, ये ऐसा है तो क्यों है, ये तर्क भी वो बहुत आसानी से प्रस्तुत कर देता है। उसकी बुद्धि परीक्षण क्षमता में पर, प्रखरता थी, इसलिए लेखक अपने मित्र की प्रतिभा से प्रभावित था। तो उसकी बुद्धि यानी कि उसकी जो कोई भी बुद्धि है वो परीक्षण करता, किसी भी चीज को अपनाने करने से पहले उसकी जांच परख अच्छे से करता था और उसकी क्षमता जांचता था, जब परख लेता था तब अपनाता था। इसलिए लेखक अपने जो मित्र हैं उनको बहुत बुद्धिमान समझते थे। लेखक अपने मित्र के आंतरिक सौंदर्य के साथ ही साथ बाह्य सौंदर्य से भी अभिभूत था। मतलब जो अंदर से उसकी जो विचारधाराएं थी उससे तो भी अच्छी तरह इंप्रेस थे, मगर बाहरी यानी कि उसकी वेशभूषा, रंग ढंग, जो पहनावा, चाल ढाल, उससे भी बहुत प्रभावित थे। उसके अनुसार सौंदर्य व्यक्ति के व्यक्तित्व में चार चांद लगा देता है। तो ये उनके मित्र के अनुसार अगर हम सौंदर्य करते हैं, अच्छे से पहनते हैं, तो हमारे व्यक्तित्व में चार चांद लगाने का कार्य वो सौंदर्य करता है। हम अंदर से तो अच्छे ही हैं, हमारी विचारधारा अच्छी है, सब कुछ है, लेकिन हमने अगर अच्छे से पहन ओढ़ लिया, सही तरीके से बिहेव किया, तो हमारी क्षमता बढ़ जाती है।
उसके माथे की लकीरों के सौंदर्य की समता मर्म वचन लिखे हुए कागज से करता है। वह कहता है कि व्यक्ति के व्यक्तित्व में सौंदर्य का महत्व तो है, पर उसमें रहस्य भी बना रहना चाहिए, तभी वह प्रभावशाली बनता है। तो अब ये वो कहते हैं कि जो व्यक्ति है वो आंतरिक तौर से अच्छा है, बाहरी तौर से अच्छा है, लेकिन उसमें कोई ना कोई थोड़ी तौर से गर्मी मतलब गोपनीयता बनी रहनी चाहिए, मतलब कोई भी चीज थोड़ी बहुत छिपी रहनी चाहिए, तभी वो ज्यादा सौंदर्य, क्योंकि लोग उसे जानने और समझने की कोशिश करने लगते हैं तो उसका सौंदर्य और निखरता है। बारह वर्षों बाद लेखक को उससे मुलाकात हुई। अब बारह वर्ष बाद लेखक उसमें उस मित्र से मिल रहे हैं, तब भी वह उसके आकर्षण में कोई कमी नहीं पाता। मतलब बारह वर्ष बाद भी जब लेखक से मिल रहे हैं तो वो जैसे पहले आकर्षित रहते थे वैसे आज भी उसकी बुद्धि, पहनावे सभी से जो है मित्र, जो हमारे लेखक हैं वो आकर्षित हैं। लेखक लेकिन लेखक को अपने और अपने मित्र के व्यवहार और रुचियों में अंतर दिखाई देता है। लेखक भावुक है और उसका मित्र तर्कशील एवं बुद्धिवादी। तो अब जब इतने साल बाद मिल रहे हैं या पहले मिलते थे, उन दोनों में फर्क है, लेखक में और उनके मित्र में फर्क है। लेखक क्या है? लेखक तर्कशील है, मतलब हर चीज पे तर्क प्रस्तुत करते हैं या तर्क मांगते हैं। लेकिन जो हमारे लेखक हैं वो भाव मतलब भाव मतलब भावनाओं से भरे हुए हैं, तो वो भावुक व्यक्ति में तो उनके अंदर भावनाएं हर चीज को लेके, हर चीज को तर्क से नहीं नापते, वो भावों से भी नापते हैं, तो वो भाव है उनके अंदर। लेखक का मित्र उनके भावनात्मक स्तर तक और लेखक अपने मित्र के बौद्धिक स्तर तक नहीं पहुंच पाता। उसके मित्र जिद्दी भी हैं, वह राजनीति अपना लेता है और साहित्यिक रचनाएं भी करता है। तो लेखक का जो भावनात्मक स्तर है वहां तक उनका मित्र नहीं पहुंच पा रहा है। भावनात्मक मतलब भावनाओं के स्तर तक उनका लेखक, मतलब जो जितनी फीलिंग्स है उन फीलिंग्स को लेखक नहीं समझ पा रहा, और लेखक जो है वो अपने मित्र के तार्किक बुद्धिशीलता को नहीं समझ पा रहे, क्योंकि हर चीज पे तर्क प्रस्तुत करना कोई बात नहीं, लॉजिक नहीं होती, कुछ चीजें हम ऐसे भी अपना लेते हैं, तो वो मित्र उसके तार्किक स्तर तक नहीं पहुंच पा रहे। अब जो मित्र हैं उनके वो अच्छे जिद्दी मित्र हैं, मतलब क्योंकि तर्क है, जब आप तक तर्क साबित नहीं करोगे तब तक हम चीज को मानेंगे नहीं, तो वो जिद्द उनके अंदर है। तो इन्होंने जो है अपनी क्या अपना लिया है, उन्होंने राजनीति अपना ली है, और जो रचनाएं करते थे वो कार्य वो अब उतना नहीं करते। लेखक को चित्रकला, नृत्यकला, मानव वंश शास्त्र की जानकारी है। अब लेखक इतनी सारी जानकारी रखते हैं। आदतों और व्यवहार से अंतर को लेखक दो ध्रुवों का भेद मानने लगे हैं। अब क्या है, वो राजनीति में है उनके मित्र, और हमारे लेखक के अंदर क्या चीजें हैं, हमारे लेखक के अंदर चित्रकला, चित्रकला, नृत्य कला और मानव, इन सब चीजों की जानकारी बहुत ज्यादा भरी हुई है। तो इन दोनों में ही बहुत ज्यादा डिफरेंस है। या जैसे दो ध्रुव होते हैं, दक्षिण ध्रुव और उत्तरी ध्रुव, जितनी दूरी होती है उतनी ही आपको बौद्धिक तौर पे उन दोनों के अंदर दूरियां दिखाई देंगी।
लेखक अपने मित्र के विषय में बताता है कि वह कविता लिखते समय अपने को प्रकट करता है तथा सभी इंद्रियों से काम लेते हुए एक आंतरिक यात्रा करता है। इसलिए लेखक कविता को भारतीय परंपरा का विचित्र परिणाम कहता है। अब क्या है, लेखक अपने मित्र के विषय में बताता है कि जब वो कविता लिखता है तो वो पूरा अंदर का सही गलत ये सब चीजों का जब तर्क दे लेता है तब वो कविताएं लिखता है। लेकिन लेखक लेखक भावनाओं से ओतप्रोत होकर कविताएं लिखते हैं। सांसारिक समझौते ना करने की आदत ने मित्र के व्यक्तित्व को असामान्य बना दिया है। तो अब क्या है, जब हर चीज पे आप तर्क प्रस्तुत करेंगे तो आप समझौता नहीं कर सकते, और इनके मित्र के अंदर क्या है, उन्होंने समझौता नहीं किया तो उनके अंदर बहुत तरीके से आंतरिक बदलाव आ चुके हैं उनके मित्र के अंदर से। लेखक उसे सामान्य मानता है जो भीतर से असामान्य असामान्य के उग्र आदेशों को ना मानने का सामर्थ्य रखता है। तो अब क्या है, बदलाव आए हैं, तो अब बदलाव के कारण ये सब चीजें, बदलाव तो सभी के जीवन में है, होता है, तो वो तो सामान्य है। लेकिन जो असामान्य चीजें हैं, मतलब जो बदलाव आ रहे हैं, मित्र उसे एक्सेप्ट ना करे और उसमें उग्र हो जाए, मतलब क्रोधित हो जाए, तो ये परिस्थिति असामान्य होती है। उनका, उसका मित्र जब भी उनके भीतर के असामान्य को उकसा देता है तब वह उसके सामने स्वयं को हीन समझने लगता है। लेखक की सोचने, समझने और कार्य करने की कार्य करने की जो शक्ति होती। तो इन्होंने क्या बोला कि उसका मित्र जब उनके भीतर, अब क्या है, जब उनका मित्र, उसका, उसके मित्र तो हर चीजों में तर्क चाहिए, ये चाहिए, तो अब क्या होता है कि वो मित्र जब इनसे बहस करता है किसी भी बात पे, कोई भी बात पे, विषय पे, किसी भी बात पर अगर तर्क प्रस्तुत किया जा रहा है, कोई भी बात हो रही है, तो पर उस स्थिति में क्या होता है, हमारा जो लेखक है वो अंदर से बहुत ज्यादा उकसा जाते हैं, भड़क जाते हैं, क्योंकि उनका नेचर भावुक है और ये हर चीज पर तर्क मांग रहे हैं, तो एक होता है ना इरिटेशन, वो हिसाब से कवि बहुत ज्यादा उग्र हो जाते हैं। और लेखक के सोचने, समझने और कार्य करने की जो अपनी शैली थी वह अपने कार्यों से लोगों को प्रसन्न रखता था। तो अब यहाँ पे क्या है, इन लोगों में मतभेद शुरू हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ अपने कार्य से लेखक सभी को प्रसन्न कर रहे हैं, कार्यशैली करने के, काम करने के तरीके, लिखने वगैरह से सभी को प्रसन्न करते हैं। अपनी सहजता से सफल और प्रसिद्ध हुआ एक वृद्ध कहलाते हैं। तो कार्यशैली से प्रसिद्ध करते हैं और साथ ही एक मशहूर व्यक्ति भी हैं। लेकिन मित्र क्या है, इतने सफल व्यक्ति को भी अपनी तार्किक शक्ति के कारण उग्र बना देता है।
वह उसकी व्यवहारिक बुद्धि का परिणाम था। उसका मित्र किसी कार्य को इसलिए करता था क्योंकि वह हर क्षेत्र में व्यवस्था चाहता है। अब क्या होता है, जो व्यक्ति तर्क देता है, तर्क मतलब हर चीज पे आर्ग्यूमेंट है कि करना है, ये क्यों करना है, किस लिए करना है, मैं ये पहनूं तो क्यों पहनूं, किस लिए पहनूं, मेरे ऊपर नहीं अच्छा लगा तो, किसी ने कुछ कहा तो, तो ये आदत जो होती है इसके कारण क्या होता है कि वो हर चीज में व्यवस्थित चीज चाहता है। मतलब जरा सा अगर मान लीजिए एक स्पून भी है तो वो टेढ़ा है तो टेढ़ा क्यों है, इसको सीधा होना चाहिए। तो उसके जीवन में हर एक चीज व्यवस्थित है उनके मित्र के जीवन में, कि अगर पेन है तो वो इस जगह रखा है, कॉम है तो इस जगह रखा है, टॉवेल है तो इस जगह रखी, तो वो व्यवस्थित वाला जो एरिया होता है वो तर्क के कारण उसका जीवन इस एरिया में सभी चीजों में व्यवस्थित है। चाहे वो आमतौर पर रखी गई सामान की चीजें हों या उसका सोच विचार हो या लिखने की शैली हो, चाहे राजनीति में कार्य करने की शैली हो, सभी जगह वो व्यक्ति व्यवस्थित होता है। इसके लिए वह अपना सब कुछ कुर्बान कर सकता है। कहने का मतलब व्यवस्थित रखने के लिए वो हर एक काम कर सकते हैं। वह समझौतावादी नहीं है, किसी के साथ भी समझौता नहीं करता। कर्तव्य पालन के प्रति उसमें क्रूरता, दया, निर्दयता भी है, इसीलिए वह असफल, नामहीन और आ, आकारहीन भी है। तो अब क्या है, जब वो समझौता नहीं करता तो वो प्रसिद्ध नहीं हो पाया। भाई सम, समझौता करेंगे, थोड़ा सा झुकेंगे चीजों में, तभी हम आगे बढ़ सकते हैं। तो वही चीज है, इसीलिए वह असफल रहे, अपनी चीजों में इतना फेमस नहीं हो पाए सब चीजें, तो मित्र एक तरीके से सफल नहीं हो पाए। लेखक को लगता है उसका मित्र एक उल्का पिंड की तरह है जो सूर्य के पास चक्कर लगाते हुए ब्रह्मांड से भटक गया है। मतलब वो परफेक्टनेस, जो परफेक्ट चीज होती है उसके आर तक घूमते घूमते जो एक वास्तविक जीवन का जो ब्रह्मांड है उससे उनका मित्र भटक गया है। वास्तविक जीवन में हर तरह की चीजें फेस होती हैं, तो वही चीज जो परफेक्शनिस्ट होती है उसके चक्कर में वो जो नॉर्मल लाइफ होती है उससे भटक गए हैं वो। तो ये इस तरीके से इन्होंने ये चीजें, उसका मित्र अपनी जिंदगी को भूलकर एक नक्शा कहत, कहता है। वह छोटी छोटी असफलताएं चाहता है, छोटी छोटी सफलताएं चाहता है, पर उसे एक भव्य असफलता मिली है। वह राजनीति में टिक नहीं पाया क्योंकि वह आजीवन सिद्धांतों पर चलता रहा और स्वयं को बदलते सामाजिक मूल्यों के अनुरूप नहीं ढाल सका। तो अब क्या था, उनके मित्र ने राजनीति में भी कदम रखा। अब राजनीति में टिक क्यों नहीं पाए? क्योंकि वो अपने सिद्धांतों के पक्के थे, जो उनके सिद्धांत थे। तो यहां पर क्या हुआ, उसके कारण उनमें उनको सफलता नहीं, मतलब छोटी-छोटी सफलताएं मिलती थी, छोटी-छोटी, लेकिन एक बहुत बड़ी असफलता मिली कि वो पूरे एक समाज से कहीं कट के अलग हो गए, किसी भी चीज में सफल नहीं हो पा रहे थे, अपने जीवन को नॉर्मल तरीके से नहीं ढाल पा रहे थे।
तो ये चीजें उन्होंने हमको समझाई। फिर क्या है, एक बार चांदनी रात पे पेड़ के नीचे लेखक चुपचाप उससे बातें कर रहा था। किससे? लेखक से। लेखक और उनके मित्र। लेखक ने पूछा कि पिछले 20 वर्षों की सबसे महत्वपूर्ण घटना क्या है, तो उसने कहा संयुक्त परिवारों का विघटन। तो उन्होंने कहा इन 20 वर्षों में सबसे ज्यादा बुरी चीजें क्या हुई, तो उन्होंने क्या बोला कि संयुक्त परिवार बट के, मतलब जो आपके क्या कहते हैं ज्वाइंट फैमिलीज होती है वो न्यूक्लियर फैमिलीज में आ गई हैं। बड़े बड़े परिवार होते थे, इतने सारे लोग होते थे। अब क्या है, हस्बैंड वाइफ और बच्चे, इतना छोटा सा परिवार रह गया है। परिवार का अर्थ अब पति पत्नी और दो बच्चे हो गए हैं। अमीर बनने की होड़ में सभी संबंध गौड़ हो गए हैं। मतलब हम ज्यादा कमाएं, ज्यादा अच्छा करें, तो जितने भी हमारे संबंध थे अब वो हमारे लिए कोई मायने नहीं रखते हैं। और तथा पैसा प्रधान हो गया, पैसा हमारे लिए सबसे, संबंध हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं, अब हमारे लिए पैसे की इंपॉर्टेंस रह गई। सब और भौतिकता का प्रसार हो गया। भौतिकता मतलब आपकी वास्तविकता, क्या चीज हमें चाहिए। भावुकता कहीं चली गई, भौतिकता मतलब हमारे यहाँ फीलिंग्स नहीं है, हमें क्या चीज, इतना पैसा कमा ले हम ये चीज ले लें, इतना पैसा कमा ले हम ये चीज ले लें, एसी लगवा लें, कंप्यूटर ले लें, ये कर लें, वो कर लें। तो आजकल इस चीज की मतलब हम कितनी सुविधाजनक जिंदगी जी सकते हैं, वो सारी चीजें बात हो गई। लेखक को उसका कथन सही लगा क्योंकि जिंदगी और जमाना बदलते जा रहे हैं। लेखक ने पूछा इन वर्षों में सबसे बड़ी सबसे बड़ी भूल कौन सी हुई है। अब पहला सवाल उन्होंने पूछा था सबसे बड़ा परिवर्तन क्या हुआ, अब उन्होंने पूछा कि सबसे बड़ी भूल क्या हुई है। उसने उत्तर दिया राजनीति और साहित्य के पास समाज सुधार का कोई कार्यक्रम ना होना। राजनीति भी है, राजनीति भी है और साहित्य भी, इन दोनों की ही तरफ उन्होंने कहा, लेकिन इनके पास समाज में सुधार लाने, बहुत सारे समाज में बहुत सारी बुराइयां होती, उसको सुधारने के लिए कोई भी उनके पास प्लान नहीं, कोई भी योजना नहीं है, कुछ भी उनके पास नहीं है। राजनीति को जन कल्याण से ही कुछ भी लेना देना नहीं है। राजनीति में लोग स्वार्थ सिद्धि के लिए आते हैं, मतलब हमारा क्या स्वार्थ है, हम कितना अर्न कर सकते हैं, हम कितना फेमस हो सकते हैं, ये जो हमारा स्वार्थ है इसी के कारण लोग यहाँ पर आते हैं। इसीलिए स्वतंत्रता के बाद गरीबी, अशिक्षा, भुखमरी समाप्त नहीं हुई। तो यही चीज उन्होंने बोला कि लोगों ने राजनीति में स्वार्थ रखा, इसीलिए स्वतंत्रता के बाद ये सब चीजें खत्म नहीं होने पाई। इतने साल हो गए तो अब तक तो ये सारी चीजें खत्म हो जानी चाहिए, लेकिन क्यों? क्योंकि वहां पे स्वार्थ के साथ काम हो रहा है, स्वार्थ सिद्धि उपयोग से काम हो रहा है। आजादी के बाद जातिवाद का उदय इसी का दुष्परिणाम है। तो आजादी के बाद जाति, अपनी अपनी जाति धर्म को लेकर जितनी भी लड़ाई झगड़े हुए हैं, सब अपने धर्म को जो है वो जातियों को लेकर प्रमुखता व्यक्त करते रहे। तो ये सबसे बड़ा दुष्परिणाम है राजनीति में स्वार्थ सिद्धि का।
सर्वत्र अवसरवादी दृष्टिकोण अपनाया जा रहा है। अवसरवादी मतलब यहां अवसर मिला हम अपना स्वार्थ सिद्ध कर लें, यहां मौका मिला यहां हम पैसे कमा लें, यहां मौका मिला तो हम पेपर में खबर छपवा दें, यहां मौका मिला कुछ अच्छा कार्य कर दो हम कल प्रसिद्ध हो जाएंगे, कल के न्यूज़पेपर में आ जाएंगे। तो जहां पे जिसको जो अवसर मिलता है वो उस अवसर का लाभ उठा लेता है, लेकिन उस अवसर से हो रहे आसपास जो बदलाव है, जो नुकसान है, वो कोई नहीं देखता, कोई नया नहीं खोजना चाहता, कुछ भी नई चीज नहीं करना चाहता, कोई भी पुराना लौट कर नहीं आ सकता और नया पुराने का स्थान नहीं ले सकता। समाज में प्रत्येक व्यक्ति अच्छाई त्याग कर बुराई की ओर अग्रसर हो रहा है। तो उन्होंने बोला कि है जो पुरानी चीज है वो लौट कर नहीं आ सकती और नई चीज को क्या है लोग सही तरीके से अपना नहीं रहे हैं। तो ये सबसे बड़ी चीज है कि नया, ये हमने आपको पाठ के शुरू में ही बताया था नया और पुराना क्या है। नई चीजों को हम ये चीजें कहकर दो ये पुरानी है, बड़े बड़े दिन से चली आ रही है, घटिया हो गई है, इनको हम छोड़ रहे हैं। चाहे विचार हो, नीति हो, संबंध हो, कुछ भी हो, पुराना कहकर छोड़ देते हैं, मगर नया, नए को हम पूरी तरीके से अपना नहीं पाते। मतलब जो बदलाव हो रहे हैं, जो चेंजेस हो रहे हैं, उसको हम अपनाते नहीं, उसमें भी हम तोड़ मरोड़ के चीजों को अपना रहे हैं, जिसमें अपना फायदा है हम उसको तब अपनाते हैं। तो इस तरीके से इसमें प्रगति नहीं हो सकती, क्योंकि इसमें अवसरवादिता छिपी हुई है। किसको कितना लाभ हो रहा है उस अवसर के हिसाब से वो नई चीजों को अपनाता है। और इसी तरीके से पूरे समाज में सिर्फ बुराई बुराई व्याप्त होती जा रही है, अच्छाई बहुत ही कम देखने को मिलती है। कथनी और करनी में अंतर आ रहा है, लोग जो कहते हैं वो कर नहीं पाते। जैसे कि नेता लोग हैं, वो तरह तरह के वादे करते हैं पर कर नहीं पाते। आप हमारे, ये तो नेता की छोड़ दीजिए, नॉर्मल इंसान भी, व्यक्तियों को भी देखिए, वो क्या होते हैं, कुछ बोलते हैं मगर हो सकता है कल तक वो सारी चीजें नहीं हो पाती, तो हम नहीं कर पाते। घर के बाहर अन्याय के विरुद्ध आवाज उठाने, संघर्ष करने की बातें की जाती हैं, परंतु अपने पराये का भेद सामने आने पर सब चुप हो जाते हैं। मतलब बहुत बड़ी बड़ी बातें करेंगे कि नहीं हम कोई भी भेदभाव नहीं करेंगे, जाति नहीं करेंगे, ये नहीं करेंगे, लेकिन जब मौका आता है तो कौन अपना है उसकी तरफ हम झुक जाते हैं, पराये को छोड़ देते हैं। तब वो अपने पराये का भेदभाव के कारण जो हमने बोला था वो चीजें पूरी नहीं हो पाती हैं। धर्म भावना चली गई है किंतु वैज्ञानिक बुद्धि नहीं आई है। मतलब क्या है, हम अपने धर्म पे अब टिके नहीं रहते। मतलब सत्यता है, हमारे धर्म का मतलब ये नहीं है कि हम किस धर्म से ताल्लुक रखते हैं, धर्म का मतलब है कि हमारी वैल्यूज जो पहले से चली आ रही थी, हमारी सत्यता थी, आपका अच्छे से कार्य करना, जो भी नीतियां थी, अब वो सारी चीजें पुरानी हैं तो हमने छोड़ दी हैं, मगर नई चीजों को उसकी जगह हम अपनाते ही नहीं है।
सही तरीके ढंग से नहीं ले पा रहे हैं। और क्या है, जो वैज्ञानिक बुद्धि, मतलब नया तरीका मतलब वैज्ञानिक तौर पे अगर हम कोई चीजें हैं तो उसको हम अपना नहीं पाते। नए मानक और मूल्य परिभाषाहीन तथा आकारहीन हो गए हैं, वे धर्म और दर्शन का स्थान नहीं ले सकते। तो जो नए मानक है, मानक मतलब जो नए फॉर्मूलेज, नए तरीके, जो कुछ भी सब नया आ रहा है, वो मूल्य जो है परिभाषाहीन है। मतलब उनको हम बोल देते हैं कि ये आपने क्यों अपनाया, तो आप उसको डिस्क्राइब ही नहीं कर पाते कि आपने क्यों अपनाया। जबकि पुराने लोग से अगर पूछे कि आपने ये क्यों अपनाया है, तो इसका अपना एक कारण होता है। तो आप अगर कोई चीज अपना रहे हैं, कुछ चीजें कर रहे हैं, चीजें समय बदल रहा है तो चीजें अपना रहे हैं, तो आपको ये चीज पता होनी चाहिए कि वैज्ञानिक तौर पे हमने इस चीज को क्यों अपनाया, इससे भविष्य में हमें क्या फायदा होने वाला है। तो वही चीजें उन्होंने बोली कि हम पुरानी चीजों को तो छोड़ते जा रहे हैं मगर नई चीजों को हम ठीक से अपना नहीं पा रहे। यहाँ पर अपना नहीं पाने का मतलब ये नहीं कि हम कर नहीं सकते, बात यह है कि उसे हम उसी रूप में नहीं अपनाते, हम अपनी सुविधा के अनुसार उसे मोड़ तरोड़ के ही अपनाते हैं। जहां हमारा फायदा उसको इस्तेमाल करते हैं, जहां फायदा नहीं हम उसे इस्तेमाल नहीं करते। तो ये वही चीजें उन्होंने बोली। naye ki janmakundli, यानी कि जो नई चीजें प्रचलित में आ रही, प्रचलन में आ रही हैं, उन्हें हम अवसर के हिसाब से अपनाते हैं कि हमें जब सही लगता है तब हम उन चीजों का इस्तेमाल करते हैं और नहीं लगता तो हम बोल देते हैं अभी हम इसके लायक नहीं हैं। तो ये चीज उन्होंने, ये गजानन मुक्ति बोध। लेखक ने व्यक्ति को हमारी भारतीय परंपरा का विचित्र परिणाम क्यों कहा है? भारतीय, क्या इन्होंने बोला है भारतीय परंपरा, भाई परंपरा कौन निभाल रहा है, व्यक्ति तो निभा रहा है, तो वो विचित्र तो होगा तरीके से अपनाने में। लेखक के अनुसार व्यक्ति अपने मन में उठने वाले विचारों को गंभीरता से लेता है, मतलब हमारे अंदर जो भी चीजें उठ रही हैं उन्हें हम गंभीरता से ले रहे हैं। धूप तथा हवा ऐसे स्वाभाविक तत्व हैं जो कवि के लिए महत्वपूर्ण है। कविता लिखते समय एक कवि अपनी इंद्रियों के माध्यम से आंतरिक यात्रा करता है, यानी कि इंद्रियां जो है अंदर क्या चीजें चल रही हैं। अब जैसे वो हवा हमारे लिए क्या हवा ठंडी है गर्म है ये चीजें हैं, लेकिन कवि जब कविता लिखने बैठेगा तो उसके इतने स्वरूप निकाल देगा तो हमने कभी सोचे नहीं होंगे। तो वही चीज है, वो अंदर तक अपनी उस चीज को महसूस करके निकाल रहा है। वह कविता के माध्यम से स्वयं को प्रकट कर पाता है। यही कारण है कि लेखक ने कविता को हमारी भारतीय परंपरा का विचित्र परिणाम कहा है। यानी कि क्या है, जो हमारा कविताएं हैं वो एकदम विचित्र चीजें हो जाती हैं। सौंदर्य में रहस्य ना हो तो वह एक खूबसूरत चौखटा है। व्यक्ति के व्यक्तित्व के माध्यम से स्पष्ट कीजिए। कहने का मतलब है, आप सुंदरता, हम मान लीजिए बाहरी सुंदरता की बात कर रहे हैं, बाहरी सुंदरता तो हमें हर एक चीज दिखती है, जो हमने कपड़े पहने, जो भी मेकअप किया, ऑर्नामेंट पहना, जो भी है, वो सभी चीजें हमें दिखती हैं। लेकिन आंतरिक सुंदरता जो होती है उसमें रहस्यवादिता बना के रखनी चाहिए। मतलब ये नहीं कि हमें एक ही बार में सारी चीजें शो कर देनी कि हमारे अंदर ये चीज अच्छी है, ये चीज अच्छी है, ये चीज लोगों के, लोगों को ये क्यूरियोसिटी बना के हमें रखनी है कि हम धीरे धीरे करके चीजें, इसके साथ और है, अरे इसके पास ये भी अच्छी आदत है, अरे वाह इसके पास ये भी हुनर है, तो वो एक रहस्यवादिता को हमेशा मेंटेन करके रखना चाहिए। तो क्या दिया है, लेखक का मानना है कि यदि कोई व्यक्ति देखने में बहुत सुंदर दिखाई देता है परंतु उसमें कोई गुण ना हो तो वह आकर्षक नहीं है। तो क्या हुआ यहाँ पर कि वो देखने में सुंदर है मगर कोई गुण नहीं है, उसको खोजने बैठे तो कुछ चीजें नहीं। तो वही चीज यहाँ पर उन्होंने जो बता रहे थे रहस्यवादिता, आपके अंदर गुण हैं तो उनको धीरे धीरे प्रकट करिए, एकदम से कर देंगे तो क्या है, बाहरी सुंदरता सिर्फ एक चौखटा के रूप में, मतलब जैसे मुखौटा पहनते हैं ना उसकी तरीके से हो जाएगा। अपनी बात को लेखक कागज के माध्यम से स्पष्ट करते हैं। वह कहते हैं कि कोरा कागज देखने में अच्छा लगता है, उसमें मर्म वचन लिखा ही, ही ना हो, मतलब उसके अंदर अगर कुछ ना, देखने में सुंदर है लेकिन अगर उसके अंदर कुछ ना लिखा हो तो उसके सौंदर्य में रहस्य नहीं होता, यानी कि उसकी सौंदर्यता में वो बातें चीजें नहीं होती। फिर वो कागज तो बेकार है, उसको तो सभी ने देख लिया, कुछ नहीं है, खाली है। लेकिन जब तक हम उसको, अगर उसमें कुछ लिखा है हम पढ़ेंगे तभी तो रहस्य है उसमें। खाली कागज तो सब दूर से बोल देंगे अरे ये तो खाली है, बेकार है, उसको फेंक दिया। लेकिन जब कुछ लिखा होगा, किसी के हाथ में जाएगा तो वो सबसे पहले उसके अंदर पढ़ेगा कि लिखा क्या है उसमें। रहस्य सौंदर्य को प्रभावशाली बनाता है। और क्या होता है, यही रहस्य, पढ़ने की जो क्यूरियोसिटी उसके अंदर क्या है, वो क्या होता है, प्रभावशाली चीजें बनता है। उसमें लोगों की रुचि बनती है, लोग उस रहस्य को सुलझाने में लग जाते हैं। लेखक का मित्र उसे 12 वर्षों के बाद मिलता है, जिसके बाल सफेद हो गए हैं तथा माथे पर लकीरें पड़ गई हैं, परंतु वह आज भी उसकी सुंदरता पर मुग्ध है जो उसके अंदर में है। कहने का क्या मतलब है कि उसके बाहरी रूप रंग में बदलाव आया, लेकिन आंतरिक चीजें वैसी की वैसी हैं जिससे वो पहले प्रभावित थे, आज भी वो प्रभावित हैं। सामान्य, असामान्य तथा साधारण असाधारण के अंतर को व्यक्ति और लेखक के माध्यम से स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ क्या दिया है, लेखक के अनुसार व्यक्ति सामान्य तथा असाधारण था क्योंकि वह अपने एक विचार का कार्य के लिए स्वयं को और अपनों को त्याग सकता है। मतलब एक डिफिकल्ट काम करने के लिए हम अपने आप को त्याग सकते हैं। वह असामान्य और असाधारण व्यक्ति है, यानी कि हम कोई ऐसा कार्य करने के लिए हम जो असामान्य और असाधारण व्यक्ति होता है वो अपनों तक को त्याग सकता है, कोई ऐसा कार्य अगर वो करना चाहता है। वह अपने मन से निकलने वाले उग्र आदेशों को निभाने का मनोबल रखता है, यानी कि उसके अंदर अगर कोई क्रांतिकारी कोई ऐसा विचार आ रहा है तो उसे निभाने की क्षमता उसके अंदर। इसमें आप उन व्यक्तियों को लीजिए जिन्होंने हमारे देश की आजादी के लिए सब कुछ छोड़ दिया, यहां तक कि अपने प्राण भी छोड़ दिए, तो वो असामान्य और असाधारण व्यक्ति हैं। क्यों? क्योंकि उन्होंने जो चीज पाने की सोची उसमें अपने तो छोड़िए, हमने अपने प्राण तक दे दिए, मतलब वो हमारा टारगेट था, हमें वो पाना था। तो ऐसे व्यक्ति क्या होते हैं, असामान्य या असाधारण।
ऐसा प्राय साधारण लोग कर नहीं पाते। जो नॉर्मल व्यक्ति होते हैं, जो विचार के एकदम दृढ़ नहीं होते, वो ऐसा कार्य नहीं कर सकते हैं। वह सांसारिक समझौते करते हैं और एक ही परिपाटी पे जीवन बिता देते हैं। तो उनका जो परिवार है, जो संसार है, उसके हिसाब से समझौते करते रहते हैं और उसी तरह जीवन जीते जीते अपना जीवन निकाल देते हैं। दूसरी ओर लेखक खुद को सामान्य इसलिए मानता है क्योंकि वह उस व्यक्ति के जैसा कुछ नहीं कर सका, उसने कुछ अपने मन में विद्यमान उग्र आदेशों को निभा नहीं पाया, वह सदैव चुप रहा। तो उनके मित्र ने क्या किया, उनके जीवन में जो उग्र आदेश आ रहे थे उनको मानने के लिए उन्हें कुछ भी अगर दृढ़ निश्चय लेना पड़ा तो उन्होंने लिया, लेकिन इसके विपरीत तो उनका मित्र क्या हुआ, असामान्य असाधारण व्यक्ति, लेकिन उसके विपरीत हमारे जो लेखक थे वो क्या थे, वो सामान्य व्यक्ति थे। उनको जो करना था उन आदेशों को वो पालन ही नहीं कर पाए, वो कर ही नहीं पा रहे थे क्योंकि वो उस इन सब विद्रोहों को नहीं झेल सकते थे, इसलिए उन्होंने उनको साधारण व्यक्ति कहा जाएगा। नेक्स्ट है, उसकी पूरी जिंदगी भूल का एक नक्शा है। इस कथन द्वारा लेखक व्यक्ति के बारे में क्या कहना चाहता है? यहाँ व्यक्ति का मतलब है मित्र के बारे में। लेखक ने अपने मित्र की पूरी जिंदगी भूल का एक नक्शा इसलिए कहा है क्योंकि वह आजीवन अपने सिद्धांतों के अनुसार चलता रहा। मतलब उसके जो सिद्धांत थे वो उन्हीं पे चल रहा था, उसमें उनमें किसी तरीके का बदलाव नहीं किया। व्यक्ति एक जीवन में सफलता चाहता था लेकिन उसे मिली नहीं। मतलब मित्र सफलता चाहता था मगर अपने सिद्धांतों पे चढ़ने के कारण उसे वो सफलता नहीं मिली। उसमें उसने बहुत प्रयास किए, उसकी भूल उसके प्रयासों की कहानी है। तो मतलब क्या है, उसने बहुत प्रयास किए उसकी सफलता मिले, मतलब वो जो रचनाएं लिख रहा था उसके जरिए फेमस हो, राजनीति में आया उसकी जगह फेमस हो, लेकिन वो अपने सिद्धांतों को नहीं झुटला पा रहा था, इसके चक्कर में समझौते नहीं कर पा रहा था, इसीलिए उसको कहा, बोला कि सिद्धांत, मतलब हर जो वहां पे उससे भूल हो रही थी वो इसीलिए उसको भूल का नक्शा उन्होंने बोला। वह सफल तो नहीं हुआ परंतु उसके संघर्षों को अनदेखा नहीं किया जा सकता। प्रयास करना अधिक महत्वपूर्ण है। प्रायः लोग गिरने के डर से प्रयास नहीं करते, परंतु उसमें एक डर तो हटाकर प्रयास करता रहता है। मतलब क्या है कि हम कहते हैं ना, बच्चा, अगर बच्चा ये डर जाएगा कि हम गिर जाएंगे तो वो चलना नहीं सीख पाएगा। आपने ऐसे बहुत से बच्चे देखे होंगे कि उनको जमीन पे पैर रखने के लिए बोलिए तो वो पैर उठा लेते हैं। क्यों? क्योंकि वो बच्चा डर रहा है कि जमीन सख्त है, उस पे नहीं, बेड पे चल लेंगे लेकिन जमीन पे पैर नहीं रखते। तो वही यहाँ पर बताया गया। यहाँ पर क्या उन्होंने बताया कि ये उस बच्चों की तरह इन्होंने अपने मित्र को बताया जो डरता नहीं है, वो अपने कार्य करते रहते। और मित्र इन, ये खुद कैसे थे, चीजों को संभल संभल कर करने के लिए करने वाले थे, इसीलिए वहां पर उनसे जो भूलें होती गई उनके मित्र से, तो उसको भूल के नक्शे के रूप में प्रस्तुत किया उन्होंने। पिछले 20 वर्षों की सबसे महान घटना संयुक्त परिवार का विघटन होना है, क्यों और कैसे?
बात सही है, बड़े-बड़े परिवार थे। अब क्या हुआ, महंगाई बढ़ी, चीजें हुई, जरूरतें बढ़ी, तो लोग पलायन करने लगे, अपनी नौकरी के हिसाब से इधर उधर जाने लगे। तो वो संयुक्त परिवार क्या हुए, वो एकल परिवार में बदलने लगे। तो ऐसे बहुत से कारण हैं जिसके कारण संयुक्त परिवार टूटे हैं। भौतिकतावाद की दौड़ में मनुष्य इतनी तीव्र गति से दौड़ रहा है कि वह अपने सभी संबंधों को भूलता जा रहा है। आज परिवार का अर्थ पति पत्नी और उसके बच्चों तक सीमित रह गया है। तो यहां पर क्या भौतिकतावाद, यानी कि हमें प्रैक्टिकली हर चीज करनी है, हमारा इमोशन कहीं कोई मतलब नहीं है, हम प्रैक्टिकली हर चीज को प्रैक्टिकली सोचने लगे हैं। भौतिकता यानी कि सुख सुविधाएं अपनाना चाहते हैं, सब करना चाहिए, लेकिन अपने क्या है पीछे कहीं छूटते जा रहे हैं। तो आज परिवार का क्या मतलब है, पति पत्नी और बच्चे। अन्य रिश्ते अब दूर होते चले गए हैं, परंतु संयुक्त परिवार आज के समय में मनुष्य के लिए बहुत आवश्यक है, क्योंकि किसी भी व्यक्ति की सर्वप्रथम शिक्षा, संस्कार, विकास, चरित्र का विकास इत्यादि परिवार के मध्य रहकर ही होता है। पैसा महत्वपूर्ण होने से व्यक्ति संकुचित हो गया है। सभी एक दूसरे की मदद करने के बजाय एक दूसरे के प्रतिद्वंदी होते गए हैं। स्वयं को एक दूसरे के मुकाबले अधिक अमीर बनाने और दिखाने में लगे हुए हैं। तो कहने का मतलब है संयुक्त परिवार आज भी जरूरी है। क्यों? क्योंकि हमें संस्कार, सभ्यता, विकास उस परिवार में रहकर ही सीखते हैं। एकल परिवार में क्या होता है, हम सिर्फ पैसे कमाने की दौड़ में लगे, एक को पीछे करो दूसरा हाजिर है, दूसरे को पीछे करो, मतलब हम लड़ ही रहे हैं हर किसी के, उससे ज्यादा धन संभालें, हम ये ले लें, हम वो ले लें, मतलब एक युद्ध हमारे जीवन में हमेशा चलता ही रहता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, इन वर्षों में सबसे बड़ी भूल है राजनीति के पास समाज सुधार का कोई कार्यक्रम ना होना। इस संदर्भ में आप अपने विचार लिखिए। यहां पर आपको बताना है कि आजादी से लेकर अभी तक जो है क्या हुआ, समाज, हर राजनीति पार्टी आती है, सब कुछ आता है, मगर उनके पास समाज सुधार को लेकर कोई भी प्लान नहीं होता। इसी के कारण जातिवाद जैसी समस्या पैदा हो रही है, हर जगह जाति धर्म को लेकर लड़ाई झगड़े हो रहे हैं। तो इसमें हमें आप अपने विचार रखने हैं। क्या दिया है लेखक का यह कथन बिल्कुल सत्य है कि आज राजनीति करने वालों के पास समाज सुधार का कोई कार्यक्रम नहीं है। वे केवल अपना स्वार्थ सिद्ध करने के लिए राजनीति में आते हैं। यही कारण है कि राजनीति के पास समाज सुधार का कोई कार्यक्रम नहीं है। राजनीति में समाज को विकास के स्थान पर मतभेद और अशांति इत्यादि दी है। आज जाति भेद, आरक्षण आदि बातें राजनीति की देन है। यदि राजनीति देश के विकास का कार्य करती तो भारत की स्थिति आज अलग होती। तो यहां पर राजनीति में क्या है, स्वार्थ सिद्धि। आप अपना स्वार्थ कैसे सिद्ध कर सकते हैं, और उस स्वार्थ सिद्धि के कारण ही समाज सुधार नहीं हो सकता। जब तक आप परोपकारी नहीं बनेंगे तब तक चीजें सिद्ध नहीं हो सकती हैं।
अन्यायपूर्ण व्यवस्था को चुनौती घर में नहीं घर के बाहर बाहर दी गई, इससे लेखक का क्या अभिप्राय है? अब लेखक ने बहुत से वक्तव्य बोले हैं, उसी में से एक ही वक्तव्य, ये कहना क्या चाहते हैं, अन्यायपूर्ण व्यवस्था को चुनौती घर में नहीं घर के बाहर दी गई है। इससे लेखक का तात्पर्य कि अन्याय दोनों जगह हो सकता है, मतलब घर में भी हो सकता है और घर के बाहर भी हो सकता है, वह घर के बाहर भी हो सकता है, घर के अंदर भी हो सकता है। जब अन्याय को चुनौती देने की बात आती है तो मनुष्य घर के अंदर के अन्याय को चुपचाप सह जाता है, क्योंकि इसका कारण परिवारजन उसके अपने होते हैं। मतलब घर में अगर कोई चीज गलत हो रही है तो हम चुपचाप कर लेंगे, हम ज्यादा बहस नहीं करेंगे, कुछ नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि जहां पे सब कुछ चीज हो रही है वहां पर हमारे अपने हैं, हम कुछ कहेंगे, लड़ाई होगी, झगड़ा होगा, बहुत विरोध विद्रोह होगा, तो वो हम चुपचाप चीजों को सह लेते, ठीक है कोई बात नहीं। घर के बाहर अन्यायपूर्ण व्यवस्था को चुनौती देना सरल होता है, क्यों? क्योंकि वहां हमारे अपने नहीं होते, कोई दिक्कत आई तो हम तुरंत ही लड़ने को आ जाते हैं। पूंजीपतियों के विरुद्ध विद्रोह, अन्याय के विरुद्ध संघर्ष आदि विद्रोह छेड़ने की बातें करते हैं। मतलब बाहर अगर कहीं अन्याय हो रहा है तो हम इजीली चीजों को जो है वो विद्रोही तरीके से अपना सकते हैं, हम बहुत संघर्ष करते हैं, हड़ताल करते हैं, रैलियां निकालते हैं, हम सब कर सकते हैं। लेकिन घर में अगर कोई घटित होती है तो हम चुपचाप उस चीजों को सह लेते हैं। जो पुराना है अब वह लौटकर आ नहीं सकता, लेकिन नए ने पुराने का स्थान नहीं लिया। इस नए और पुराने के अंतर्द्वंद को स्पष्ट कीजिए। जैसे कि हम चैप्टर जब हम समझा रहे थे तब भी हमने ये चीज बताई, इस वीडियो के स्टार्ट में हमने ये चीज बताई। जो पुराना है उसे हम छोड़ते जा रहे हैं और नया, नए को हम पूरी तरीके से अपना नहीं पाते। ये ऐसा है, ऐसा क्यों है, चीजें हैं, तो जो हमारी तार्किक शक्ति होती है वो हमें पूरी तरीके से अपनाने नहीं देती। तो ये जो अंतर्द्वंद है इसको हमें स्पष्ट रूप से इस आंसर में लिखना है। क्या है? पुराने से लेखक का मतलब परंपरागत संस्कार, जीवन मूल्य, आस्थाएं तथा धर्म भावना से है, और नए से मतलब है आधुनिक वैज्ञानिक बुद्धि के अनुसार भौतिकवादी जीवन जीना। मतलब हर चीज जिसे हम बोलते हैं बहुत ही प्रैक्टिकल हो गए हो, तो वही चीज है, प्रैक्टिकली चीजें जो हैं उनसे बात करी जा रही है नई। और जो पुराने संस्कार चीजें जो रहती है, जो बहुत सालों से हमारे साथ चली आ रही हैं, जो वैल्यूज है हमारे, ये सभी पुराने के अंतर्गत किए गए हैं। आज स्थिति यह है कि पुराने को छोड़कर नए को अपनाने के मोह में हम नए को पूरी तरह से नहीं अपना पा रहे हैं। मतलब वो चीज पुरानी हमने छोड़ तो दी, लेकिन नई है उसको हम हमारी तार्किक बुद्धि अपनाने नहीं देती। हमें यह भी पता नहीं कि नया है क्या। यही कारण है कि आज नया जीवन, नए मान मूल्य और नया न्याय सब कुछ परिभाषाहीन तथा आकार रहित हो गए। इनका कोई अस्तित्व दिखाई नहीं देता।
यह नए विचार, नई जीवन पद्धति किसी नए व्यापक मानसिक सत्ता के अनुरूप अनुशासन नहीं दे सकते। इन्होंने हमारी धार्मिक दार्शनिक भावना का स्थान भी नहीं लिया, सब कुछ गड़बड़ा दिया है। तो मतलब हमारी जो धार्मिक और सांस्कृतिक सभ्यता परंपरा जो है वो नई चीजें उनका रूप नहीं ले पा रही हैं और हम उनको छोड़ तो रहे हैं कि भाई ये पुरानी है, बहुत दकियानूसी, हम कहाँ तक पालन करते रहे, लेकिन उसके जब हम छोड़ रहे हैं तो उसकी एवज में ये सारी नई चीजें हमारे सामने है ही नहीं, हम इसमें से अपनाएं क्या, हमारी ही समझ में ये चीज नहीं आती है। तो वही चीजें यहाँ पर दी जो अंतर्द्वंद है, पुरानी तो छोड़ दी मगर नई में अपनाने लायक भी हम छांट छांट के अपनाते, पूरी चीजें हम नहीं अपना पाते हैं। निम्नलिखित गद्यांशों की व्याख्या कीजिए। अब आपके सामने एक पैरा दिया गया है, इसको आपको ठीक से आप बुक में देखेंगे, वो आपके सामने है, उसकी हम यहाँ पर व्याख्या करेंगे। क्या दिया है, इस भीषण संघर्ष की हृदय भेदक से लेकर इसलिए वह असामान्य था। तो इस पैरा के अंतर्गत हमारे अंदर क्या दिया गया है, इन पंक्तियों में लेखक अपने उस मित्र के संबंध में बता रहा है जो आजीवन अपने सिद्धांतों के अनुसार चलता रहा। उसके जीव उस इसके कारण उसके जीवन में बहुत कठिनाइयां आई, परंतु वह अपने मार्ग से विचलित नहीं हुआ। इन कठिन परिस्थितियों से जूझते हुए उसने अनेक असफलताओं का सामना करना पड़ा। उसका हृदय विचलित था, परंतु वह प्रत्येक संघर्ष का सामना करता रहा। इन सब स्थितियों से भी वह घबराया नहीं था, क्योंकि उसमें अभी भी विसंगतियों से टकराने की शक्ति थी। यही कारण है कि वह एक सामान्य व्यक्ति ना होकर असामान्य व्यक्ति था। मतलब जो उनका मित्र था वो पूरी तरीके से अपने सिद्धांतों पर चलने वाला व्यक्ति था। इतने परिवर्तन हुए लेकिन अपने उन सिद्धांतों को उसने छोड़ा नहीं और आज भी उन सिद्धांतों पर टिका है और उनके लिए संघर्ष कर रहा है, इसीलिए वो व्यक्ति असामान्य है। नेक्स्ट जो पैरा है, लड़के बाहर राजनीति या साहित्य के मैदान में से लेकर घर से लेकर बाहर दी गई। तो इस पैरा के अंतर्गत हमको क्या समझाया गया है, क्या है, लेखक के अनुसार आज की युवा पीढ़ी के स्वभाव में अंतर है। वे घर के से बाहर साहित्य और राजनीति की अनेकों बातें करते हैं, उसके बारे में सोचते हैं और करते भी हैं। जब यह बात घर की आती है तो उनका व्यवहार बदल जाता है। मतलब युवा पीढ़ी बहुत ज्यादा एग्रेसिव हो जाती है कि बाहर क्या हो रहा है, हम सब कुछ कर लेंगे, लेकिन घर में जब वो चीजें होती हैं तो वो बदल जाते हैं, घर में उतना संघर्ष या विद्रोह नहीं करते हैं। अन्याय दोनों जगह हो सकता है, वह घर में के बाहर भी हो सकता है, घर के अंदर भी हो सकता है। जब अन्याय को चुनौती देने की बात आती है तो मनुष्य घर के अंदर के अन्याय को चुपचाप सह जाता है, क्योंकि इसका कारण घर के लोग उसके अपने होते हैं। घर के बाहर अन्यायपूर्ण व्यवस्था को चुनौती देना सरल है। पूंजीवाद, पूंजीपतियों के विरुद्ध विद्रोह, शासन के विरुद्ध विद्रोह आदि सरलता से हो सकता है। तो इस पैरा में क्या दिया है कि अन्याय कहीं पे भी हो सकता है।
घर में भी हो सकता है, बाहर भी हो सकता है, लेकिन घर में वहां पर अपने व्यक्ति हैं तो हम विद्रोह नहीं करते। लेकिन बाहर कहीं पे भी अगर विद्रोह करने की बात आती है, चाहे पूंजीपतियों के खिलाफ हो, कहीं पर भी हो, हम बहुत तरी, अच्छे तरीके से उसका विद्रोह कर लेते हैं। अब नेक्स्ट जो पैरा है क्या है, इसलिए पुराने सामंती अवशेष बड़े मजे शिक्षित परिवारों की बात कर रहा है। तो अब इस पैरा में क्या हमारे सामने दिया गया है, इन पंक्तियों में लेखक का मित्र उसे बताता है कि किस प्रकार अभी भी हम पुरानी परंपराओं से जकड़े हुए हैं। नर पीढ़ी घर से बाहर तो क्रांति की बातें करती है, परंतु घर में पुरानी परंपराओं का ही अनुसरण करती है। मतलब जो नर मर्द जो घर के बाहर काम करने जा रहा है वो बाहर तो बदलावों की बात करता है, लेकिन घर के अंदर उन्हीं पुरानी परंपराओं को अपनाता है जो बहुत ही वर्षों से चली आ रही हैं। यही कारण है कि अब भी हमारे परिवार पुराने सामंती रीति रिवाजों को अपना रहे हैं। तो हमारे जो रीति रिवाज पुराने चले हैं ना, आज भी बहुत सभी परिवार अपनाते हैं। इस प्रकार हम लोग पुराने और नए के प्रति अवसरवादी दृष्टिकोण अपना रहे हैं। मतलब पुराना को भी हम अवसर देखकर इस्तेमाल करते हैं और नए को भी, मतलब दोनों चीजें हमने एक्सेप्ट कर रखी हैं, लेकिन जो अवसर पड़ता है उसी को अपनाते हैं। जहां हमें लगता है कि हमारे रीति रिवाज परंपरा की बात है तो हम पुराने सिद्धांतों को ले आते हैं, और जहां हमें लगता है कि नहीं हम नई विचारधारा के साथ चलेंगे वहां हम नई सारी संस्कृतियों को लेकर चले आते हैं। जिस अवसर पर जो अच्छा लगता है वैसा ही हम करते हैं। आज की पीढ़ी वैज्ञानिक दृष्टिकोण लिए हुए है, उसने धर्म को नकार दिया है, चूंकि धर्म हमारी संस्कृति का आधार है, अतः इसे पूर्ण रूप से निकालना संभव नहीं है। मतलब वो धर्म को नकार रहे हैं कि नहीं हम नहीं अपनाएंगे, रीति रिवाजें नहीं अपनाएंगे, लेकिन उसे वो अपनी संस्कृति अपने आप से अलग नहीं कर सकते, क्योंकि हमारे विकास का आधार ही हमारा धर्म और हमारी संस्कृति है। हम वैज्ञानिक दृष्टिकोण से हर बात को परखते हैं, लेकिन कई चीजें हमारी समझ से परे होती हैं तो हम उसे धर्म के क्षेत्र में लाकर खड़ा कर देते हैं। प्रायः स्थिति शिक्षित परिवारों में देखने को मिलती है। हम क्या है, हर चीज को देख समझ के इस्तेमाल करते हैं, लेकिन कभी कोई ऐसी चीज आती है जो हमारे समझ के परे होती है, हम नहीं समझ पाते क्या है, तो उसको हम कहाँ ले जाके खड़ा कर देते हैं, हम उसे धर्म की स्थिति में लाके खड़ा कर देते हैं। तो ये क्या होता है, ये आधुनिक परिवार जो अभी पुराने सिद्धांतों को छोड़ के नए में आ रहे हैं, उनके साथ ऐसा अक्सर घटित होता है। नेक्स्ट है हमारा मान मूल्य नया इंसान वेद से लेकर वेद धर्म और दर्शन का स्थान ना ले। तो अब ये जो पैरा पूछा गया इसमें क्या है, लेखक के अनुसार नए की पुकार हम लगाते हैं, लेकिन नया है क्या इस विषय में हमारी जानकारी शून्य के बराबर है। मतलब हम नई चीजें नई चीजें सब एक्सेप्ट करेंगे, लेकिन नई की जानकारी हमारे पास क्या है, एकदम जीरो, हम नहीं जानते उसके बारे में, एक्सेप्ट करने को तैयार है लेकिन उसके पीछे छिपे सिद्धांतों वजहों को हम नहीं समझते, हम जानते ही नहीं है।
हमने सोचा ही नहीं ही है कि वह यह नया मानमूल हो, एक नया मनुष्य हो क्या हो। जब हम यह नहीं जान पाए तो जो स्वरूप उभरा था वह भी शून्यता के कारण मिट गया। मतलब जब हम जान ही नहीं रहे कि ये क्यों है, किस लिए है, किस कारण से, जब उसके चीजों को नहीं जान रहे हैं तो जब हम उसे एक्सेप्ट करने चलते हैं तो एक तरीके से हम अपने मूल्यों को डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। हम जब जान नहीं रहे हैं तो जो हम चीज फॉलो करते आ रहे हैं उसको हम छोड़ दे, जानती समझती चीज हम छोड़ दे रहे हैं, और जिन्हें हम जान नहीं रहे, समझ नहीं रहे, उसे एक्सेप्ट करने को तैयार है। इस तरीके हमारी तो मूल भावना तो सीधे सीधे मिटती जा रही है ना। उनको दृढ़ता तथा नए जीवन, नए मानसिक सत्ता का रूप धारण करना था, पर वे प्रश्नों के उत्तर न होने के कारण समाप्त हो गए। वे हमारे धर्म और दर्शन का स्थान नहीं ले सकते। वे इनका स्थान तभी ले पाते जब हम इन विषयों पर अधिक सोचते। तो जो नए सिद्धांत, जो नए मूल्य हैं, उनसे जो प्रश्न जो प्रश्न उठ रहे हैं उनके उत्तर उन्हीं मूल्यों में मिलते ही नहीं है। मतलब कोई भी चीज है, अगर हम पूछें उनसे प्रश्न तो उन पे हमें मिल ही नहीं रहे। तो ऐसी चीजों को जब एक्सेप्ट करते हैं और उनके उत्तर हमारी पुरानी परंपराओं में मिलते हैं तो ये किस तरीके से नए हुए? नए हो ही नहीं सकते ये। तो वही चीज उन्होंने बोली कि नए और पुराने का जो अंतर्द्वंद चलता रहता है उसे अपनाने में यही सबसे बड़ी कठिनाई होती है। क्वेश्चन नंबर टेन है, निम्नलिखित पंक्तियों का आशय स्पष्ट करना है। मतलब यहाँ पर आपके पास में कुछ पंक्तियां दी गई हैं, इन पंक्तियों का क्या मतलब है ये हमें बताना। ये बहुत ही छोटे छोटे लाइंस में लिखना होता है, ज्यादा इसको डिटेलिंग में आप मत लिखिएगा। क्या दिया है? सांसारिक समझौते से ज्यादा विनाशक कोई चीज नहीं है। अब ये लेखक ने क्यों बोला? लेखक के अनुसार मनुष्य जीवन में समझौते करता है, जाहिर सी बात है जगह जगह हमको कॉम्प्रोमाइज करके, समझौते करके आगे बढ़ना होता है। ये समझौते करना उचित नहीं है। एक या दो समझौते हों तो किया जा सकता है, पर हर बार समझौते करना भयानक स्थिति पैदा करता है। समझौतावादी दृष्टिकोण पलायन की स्थिति है। हमें ऐसा नहीं करना चाहिए, हमें लड़ना चाहिए, तभी हम अपने अस्तित्व को एक ठोस धरातल दे पाएंगे। तो कहने का क्या मतलब है कि हम जब तक समझौता करते रहेंगे तो ये स्थिति पलायन की है। समझौता मतलब हमारे सामने जो मुसीबत आ रही है हम उससे बच के आगे निकल रहे हैं, और इसके कारण क्या हो रहा है, हम अपना वास्तविक रूप नहीं देख पा रहे हैं, हम कभी सक्सेस नहीं हो सकते हैं। नेक्स्ट है, बुलबुल की यह बुलबुल भी यह चाहती है कि वह उल्लू क्यों ना हुई। यहाँ पर चाहते हैं, बात है कि वो भी उल्लू हो जाती, उल्लू चाहता हम बुलबुल हो जाते, मगर यहाँ पर दोनों की जो विशेषताएं अलग अलग हैं। इसका अभिप्राय है कि हमें अपने से अधिक दूसरे अच्छे लगते हैं, हम दूसरे से प्रभावित होकर वैसा बनना चाहते हैं, हम स्वयं ही को नहीं देख स्वयं को नहीं देखते, अपने गुणों पर हमारा ध्यान नहीं होता। अब देखिए बुलबुल कितनी अच्छी चिड़िया, वो चाहती है वो उल्लू बन जाए, मतलब हम दूसरे को देखकर आकर्षित हो रहे हैं मगर अपने गुणों को इनहांस करने की कोशिश नहीं करते, उन्हें बाहर लाने की कोशिश नहीं करते हैं।
मैं परिवर्तन के परिमाणों को देखने का आदी था, परिवर्तन की प्रक्रिया को नहीं। यानी परिवर्तन जो हो रहा है उसके जो नतीजे, रिजल्ट निकलेंगे उनको देखने को उत्सुक है, लेकिन परिवर्तन देखना उन्हें पसंद नहीं। लेखक कहता है मेरे सामने बहुत बदलाव हुए, मैंने उन बदलावों से हुए परिणाम देखे, अर्थात यह देखा कि बदलाव हुआ तो उसका लोगों पर क्या प्रभाव पड़ा। इस बात पर ध्यान ही नहीं दिया कि जब बदलाव हो रहे थे वह क्यों और कैसे हो रहे थे। इस प्रक्रिया पर मेरा कभी ध्यान नहीं गया। तो उन्होंने कहने का मतलब बदलाव होने के बाद क्या स्थिति हुई ये तो मैंने देख लिया, लेकिन उस बदलावों के दौरान मनुष्यों में क्या चीजें घटित हो रही थी, मेरा ध्यान कभी भी उन चीजों पर नहीं गया। अब लास्ट हमारा है, जो पुराना है वह अब लौट कर आ नहीं सकता, मतलब जो समय बीत गया है वो लौट कर नहीं आएगा। तो जो समय बीत गया उसे हम लौटा कर नहीं ला सकते, जो चला गया वह चला गया। प्रस्तुत पाठ naye ki janmakundli के एक लेखक गजानन्द माधव मुक्तिबोध जी के द्वारा लिखित है। लेखक ने प्रस्तुत पाठ में व्यक्ति और समाज के बाहरी तथा आंतरिक परिवर्तन के फलस्वरूप प्राप्त चेतना को नए के संदर्भ में देखने का प्रयास किया है। यानी आधुनिकता के नाम पर जो हम बाहरी तौर पर और आंतरिक तौर पर हमारे अंदर जो कुछ जागृत होता है या बदलाव होता है उसे उन्होंने क्या बताया है कि वो नया है। मुक्तिबोध जी का कहना है कि धार्मिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक और साहित्यिक परिवर्तन के फलस्वरूप पर्याप्त यथार्थ के वैज्ञानिक चेतना को नया मानना है। मतलब हमारे अंदर जो कुछ भी नया हो रहा है, सामाजिक है, धार्मिक है, पारंपरिक है, राजनीतिक है, जो कुछ भी नया बदलाव हो रहा है, किसके तौर पर बदलाव हो रहा है? वैज्ञानिक तौर पर। वैज्ञानिक तौर का मतलब हम समझ रहे हैं कि आज हम हर चीज का प्रूफ मांगते हैं। अगर आपसे कोई, अगर मम्मी ये बोले कि आप दक्षिण की तरफ पैर करके मत सो, तो क्यों नहीं सोएं? क्या सबूत है कि वहां पे ऐसा कुछ होता है? आप लोग ऐसे बोलते हो ना, क्यों है? आप तमाम सवाल करते हो, मम्मी से तथ्य मांगते हो कि ऐसा क्या है, सबूत दो। तो ये सारी चीजें क्या होती है हमारे वैज्ञानिक। वैज्ञानिकता का मतलब तात्पर्य है कि हम बिना सबूत के कोई निर्णय नहीं लेते हैं। तो ये हमारे अंदर जो बदलाव आ रहे हैं सभी ये नए हैं। उनका यह भी कहना है कि संघर्ष और विरोध के परिणाम को व्यवहारिकता में ना जीने के कारण ही हम पुराने को छोड़ नहीं पाते। कहने का मतलब है अब हमारे अंदर जो कुछ भी बदलाव हो रहा है, जो कुछ भी संघर्ष हो रहा है, कुछ भी हो रहा है, हम कर तो रहे हैं, हम अपना रहे हैं नई चीजों को, लेकिन बहुत सी चीजें हैं जिन्हें हम छोड़ भी नहीं पा रहे। जैसे अभी हमने आपको बोला कि मम्मी ने बोला दक्षिण की तरफ पैर करके नहीं सो, आपने उनसे तथ्य मांगा, सब कुछ हुआ, आपको नहीं मिला, तो मम्मी कहती जो मर्जी है तुम सो करो, तुमको समझाना मेरा काम था, तुमने नहीं समझा तुम मत, तुम जानो, ठीक है। लेकिन आपके मन में एक कीड़ा दौड़ गया। अब आप क्या है, मम्मी ने कहा इस वजह से नहीं, अब आपको डाउट हो रहा है, आप इस वजह से दक्षिण की तरफ पैर करके नहीं सोते हो।
बस सिर्फ इतना। मम्मी कहती दक्षिण की तरफ पैर करके सो गए तो तुम्हारे शरीर में कष्ट होगा, वो सीधे यही बोलती है। तो यहाँ पर अरे यार ये कौन कष्ट झेले, हम नहीं सोते उधर दक्षिण। तो मतलब यहाँ पे क्या हुआ, आपने नए के नाम पर आपने मम्मी से आर्ग्यूमेंट तो कर लिया, मम्मी चली गई, लेकिन अब आपके अंदर एक शंका बैठ गई और आप उस पुराने को नहीं छोड़ पाए, इसलिए आपने दक्षिण की तरफ पैर करके नहीं सोए। तो मतलब आप नया अपनाना चाहते हो मगर पुराना भी आप छोड़ नहीं पा रहे हैं। लेकिन एक को वास्तविक रूप में अपना नहीं पाते, ठीक है, हम नहीं, बिल्कुल वास्तविक रूप में हम किसी एक को, हम आधुनिकता को भी नहीं अपना पा रहे हैं और पुराना को भी हम नहीं अपना पा रहे हैं, दोनों को ही हम नहीं अपना पा रहे हैं। लेखक के अनुसार नए की पुकार हम लगाते हैं, लेकिन नया क्या है इस विषय में हमारी जानकारी शून्य के बराबर है। मतलब नया हम चाहते हैं लेकिन वो है क्या नया, हम इस बारे में जानते नहीं, बिल्कुल हम जीरो जानते हैं। हमने सोचा ही नहीं कि यह नया मान मूल्य हो, एक नया मनुष्य हो, है, है या क्या हो। जब हम यह नहीं जान पाए तो जो स्वरूप उभरा है वह भी शून्यता के कारण मिट गया। उनका दृढ़ और तथा नए जीवन, नए मानसिकता, सत्ता का रूप धारण करना है, पर वे प्रश्नों के उत्तर न होने के कारण समाप्त हो गए। वे हमारे धर्म और दर्शन का स्थान नहीं ले सके। वे इसका स्थान तभी ले पाते हैं जब हम इन विषयों पर अधिक सोचते हैं, नए को अपना पाते हैं। कहने का यहाँ तात्पर्य है, नया क्या है इसके बारे में हमारी नॉलेज जीरो है। क्यों? देखिए पुराना क्या है इसकी नॉलेज तो हमारे बड़े बुजुर्ग हमको दे देते हैं, तो हम उसके बारे में जानते हैं, हमें बचपन से वो सारी चीज़ें हमारे अंदर फीडअप होती हैं, तो हमारे अंदर कहीं ना कहीं वो बस जाती है। लेकिन जब हम बड़े होते हैं तब हमारे अंतर मन में द्वंद्व शुरू होता है कि भाई अरे ये तो यार बड़ी पुरानी मान्यता, इसका कोई मतलब नहीं है, तो ये आधुनिकता जो है ये ज़्यादा अच्छी है, हम इसको अपना लें। तो अब क्या होता है कि आपके अंदर जो बचपन से फीडअप हुआ है आप उसको छोड़ नहीं पा रहे और नया जो सामने है उसे आप पूरी तरह से अपनाते नहीं हो। क्यों? क्योंकि उसके बारे में हम कोई भी नॉलेज नहीं रखते और हमें कोई नॉलेज देने वाला भी नहीं है। ठीक है, जैसे हमारी पुरानी चीज़ों को मान्यता देने वाले तो हमारे बड़े बुजुर्ग हैं, लेकिन नई का नॉलेज देने वाले हमारे पास क्या है ज्ञान का स्रोत? हम अगर देखें तो हमारे पास किताबें हैं, ठीक है, हम किताबें पढ़ लेते हैं, हाँ भाई इसमें ये रिएक्शन होता है, ये होता है, वो सारी चीज़ें हम सब पहचान लेते हैं, जान लेते हैं, लेकिन व्यवहारिक ज्ञान कोई हमें नहीं देता उसका। जैसे हमें पुरानी चीज़ों का व्यवहारिक ज्ञान हमारे पेरेंट्स द्वारा मिल रहा है, लेकिन नई चीज़ों का व्यवहारिक ज्ञान हमें किसी के द्वारा नहीं मिलता। तो अब उसके बारे में हमारी नॉलेज जीरो है।
अब यहाँ पर शुरू होता है अंतर्द्वंद। कहने का तात्पर्य है कि हम चाह रहे हैं कि हम नया अपनाएं, लेकिन हम अपना नहीं पाते। क्यों? क्योंकि हम जानते नहीं हैं ये नया क्या है, क्या एक मनुष्य है, क्या एक पीढ़ी है, क्या चीज़ है ये नया जिसको हम अपनाएं। तो इससे हमारे अंदर क्या शुरू होता है, अंतर्द्वंद। यानी कि एक अंदर से नहीं ये सही है, ये सही है, वो सही है, ये गलत है। अंतर्द्वंद मतलब हमारे अंदर बहसबाजी शुरू होती है। अब उस बहसबाजी में क्या होता है, अक्सर दोनों चीजें इक्वली आकर खत्म होती हैं। एक होता है तथ्य और एक होता है जो अभी तक हमने जाना, क्योंकि भाई जो नई चीजें हैं वैज्ञानिक तौर पर हमारे सामने तथ्य के तौर पर हैं, तो अब जो पुरानी चीजें हम बचपन से जान रहे हैं उन्हें भी हम नहीं, मतलब अब दोनों चीजें हमारे सामने बराबर तौर पर रहती हैं। अब बराबर तौर पर रहने के कारण हमारे सामने क्या होता है, हम किसी एक को नहीं अपना पाते। हम कह तो रहे हैं हम नया अपना रहे हैं, हम आधुनिकता की तरफ जा रहे हैं, सब कुछ हम कर रहे हैं, लेकिन हम उसको पूर्णता अपना नहीं पाते। और ये तब तक हम नए को नहीं अपना पाएंगे जब तक हम पुराने को छोड़ नहीं देंगे, और वो हमसे छूटता नहीं है। इस संसार का नियम है कि जो पुराना हो चुका है वह वापस नहीं आता। अर्थात जो बातें, विचार, परंपराएं इत्यादि वे आज भी हमारे परिवार में दिखाई दे जाती हैं, वे मात्र उनके अवशेष के रूप में विद्यमान है। मतलब हमारे परिवार में जो कुछ भी चीजें चल रही हैं पारंपरिक धार्मिक तौर पे, वो सिर्फ अवशेष यानी कि कुछ शेष मात्र ही है, लेकिन इसका पूर्ण रूप पहले हो चुका है। मतलब अब धीरे धीरे आप देखोगे, अगर आप अपने नाना नानी या दादा दादी के यहाँ जाओगे, वहां पर आप क्या देखोगे, वो लोग धर्म का जितना ज्यादा ज्ञान रखते हो आपके पेरेंट्स नहीं रखते, आपके पेरेंट्स जितना रखते हैं आप नहीं रखते। तो मतलब पीढ़ी दर पीढ़ी ये सारी चीजें कम होती जा रही हैं। और अंत अब क्या है, ये सिर्फ अवशेष यानी कि कुछ थोड़ा सा ही टुकड़ा हमारे सामने, क्योंकि वो पुराना तो बहुत पहले ही खत्म हो चुका है। समय बदल रहा है और नए विचार, बातें और परंपराएं जन्म ले रही हैं। ये जो भी नया आ रहा है इसमें पुराने का स्थान नहीं ही लिया गया है, ये अलग से अपनी जगह बना रहा है। परिणाम, जो पुराना है वह अपने अस्तित्व के लिए तड़प रहा है और जो नए का विरोध करता है, इसका कारण दोनों में अंतर्द्वंद की स्थिति बनी हुई है, जो अभी हमने आपको एक्सप्लेन किया कि हमारे अंदर अंतर्द्वंद की स्थिति बनी हुई है। उदाहरण के लिए धर्म हमारी संस्कृति का आधार है, हम लोगों को इस पर बड़ी आस्था है। आज की पीढ़ी वैज्ञानिक दृष्टिकोण लिए हुए है, उसने धर्म को नकार दिया है। मतलब नई पीढ़ी जो वैज्ञानिक दृष्टिकोण लिए है वो धर्म को नहीं मानती है, जबकि पुराने जितने लोग हैं वो धर्म को बहुत ही ज्यादा मानते हैं। चूंकि धर्म हमारी संस्कृति का आधार है, अतः इसे पूर्ण रूप से निकालना संभव नहीं। यानी कि हमारी जो भारतीय संस्कृति है इसमें धर्म महत्व रखता है। हम ये कह रहे हैं कि हम धर्म को नहीं मान रहे हैं, हम हम नई चीज को अपना रहे हैं, लेकिन हम धर्म को पूरी तरह छोड़ ही नहीं सकते। क्यों? क्योंकि ये हमारी संस्कृति में बसा हुआ है।
संस्कृति मतलब आप ये बोलोगे कि हमारी आत्मा में बसा है। हम वैज्ञानिक दृष्टिकोण से हर बात को परखते हैं, लेकिन कई चीजें हमारी समझ से परे होती हैं, तो हम उसे धर्म के क्षेत्र पे लाकर खड़ा कर देते हैं। हमने धार्मिक भावना को तो छोड़ दिया, लेकिन वैज्ञानिक बुद्धि का सही से प्रयोग करना नहीं सीखा। मतलब हम हर चीज को आज के समय में देखते हैं, परखते हैं और तब अपनाते हैं, लेकिन क्या होता है कुछ चीजें हमारी समझ में नहीं आती तो हम वो हम उसको धर्म के नाम पर छोड़ देते हैं कि अरे ये धार्मिक तौर पर है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है कि भाई हम नया तो सीखने चाहते हैं, लेकिन हम पूरी तरीके से उसका ज्ञान ही नहीं रखते हैं। जब ज्ञान नहीं रखते तो हम उसको अपनाएंगे कैसे? तो वही उन्होंने बोला धार्मिक भावना को तो छोड़ दिया, लेकिन वैज्ञानिक बुद्धि का सही से प्रयोग करना नहीं सीखा। यानी कि हम बोल रहे हैं कि हमने धर्म को छोड़ दिया, लेकिन जो नया हम अपना रहे हैं, यानी वैज्ञानिक तौर पे, आधुनिकता के तौर पर हम जिसे अपना रहे हैं, उसे हम पूरी तरीके से अपना ही नहीं पा रहे, क्योंकि उसका हमें ज्ञान ही नहीं है, इसलिए हम अपना नहीं पा रहे। हम इसके लिए ना प्रयास करते हैं और ना हमें ज़रूरत महसूस होती है। ये दोनों बातें एक दूसरे से टकरा जाती हैं। हमें उत्तर में कुछ नहीं मिलता। प्रायः स्थिति शिक्षित परिवारों में देखने को मिलती है। मतलब क्या होता है, हम अब ऐसे में हैं कि हम टकराव की स्थिति में, हम वैज्ञानिक यानी आधुनिकता या नए को हम अपना नहीं पा रहे, पुराने को छोड़ नहीं पा रहे, हमारे अंदर टकराव हो रहा है। अब ये स्थितियां पैदा कहाँ होती हैं? ये खास तौर से जो अभी आधुनिक शिक्षित परिवार है वहां पर ये चीजें पैदा होती हैं। कहने को वो आधुनिक शिक्षित परिवार है कि वो नए को लेकर चल रहे हैं, लेकिन अभी पुरानी मान्यताओं को वो छोड़ नहीं पा रहे। तो ये स्थितियां खास तौर से इन्हीं परिवारों में देखने को मिलती हैं। लेखक के अनुसार आज की युवा पीढ़ी के स्वभाव में अंतर है कि वे वे कि घर से बाहर साहित्य और राजनीति की अनेकों बातें करते हैं, उनके बारे में सोचते हैं और करते भी हैं। जब ये बात घर की आती है तो उनका व्यवहार बदल जाता है। कहने का तात्पर्य, हम बाहर निकलते हैं तो हम बड़े बहुत ही हो जाते हैं आधुनिक तौर पे, लेकिन जब घर में आते हैं तो हमारा थोड़ा सा बिहेवियर कंजर्वेटिव हो जाता है। पूंजीपतियों का के विरुद्ध विद्रोह, शासन के विरुद्ध विद्रोह आदि विद्रोह सरलता से खड़े हो जाते हैं। जब समाज की बात आती है तो उनके मुंह में ताले लग जाते हैं। मतलब हमें कहीं प्रोटेस्ट करना हो, प्रोटेस्ट करने की बात हो, यानी कि जो पूंजीपति होते हैं, मिल मालिक वगैरह जहां पर होते हैं, इनके विरुद्ध हम विद्रोह कर लेंगे, हम राजनीति में विद्रोह कर लेंगे, यानी शासन के विरुद्ध विद्रोह कर लेते हैं, लेकिन जब हमारे समाज या घर के ना बारे में बात आती है तो हम अपने हाथ खड़े कर देते हैं, हम नहीं विद्रोह करते हैं। राजनीति के पास समाज सुधार का कोई कार्यक्रम नहीं है। राजनीति अपने स्वार्थों की पूर्ति के लिए मनुष्य द्वारा की जाती है। यही कारण है कि राजनीति के पास समाज सुधार का कोई कार्यक्रम नहीं है। तो इन्होंने यहाँ पर क्या बोला कि भाई हम प्रोटेस्ट तो करते हैं, अब यहाँ पर जब समाज का नाम आता है तो हम मुंह बंद कर लेते हैं। तो अब राजनीति के क्षेत्र में हम प्रोटेस्ट करते तो हैं, लेकिन अगर राजनीति से बोला जाए कि वो हमारे समाज में सुधार लाए तो उसके पास ऐसा कोई कार्यक्रम ही नहीं है कि वो समाज में, क्योंकि राजनीति करी किस लिए जाती है, स्वार्थ के लिए की जाती है, और समाज क्या होता है, वो परोपकार के लिए होता है। तो राजनीति में इसीलिए कोई सुधार नहीं हो सकता क्योंकि वहां पे सब अपने स्वार्थ पूर्ति के लिए ही कार्यरत रहते हैं। राजनीति ने समाज को विकास के स्थान पर मतभेद और अशांति इत्यादि ही दी है। मतलब उन्होंने हमें क्या किया, विकास नहीं दिया, हमें मतभेद दिए हैं और अशांति दी है। क्योंकि कोई एक पार्टी अपने मुद्दों को लेकर लड़ती है, दूसरी अपने मुद्दों को लेकर लड़ती है, तीसरे अपने मुद्दों, तो इससे जो समाज के लोग हैं वो अलग-अलग जगहों पर बढ़ जाते हैं, अलग-अलग राजनीति पार्टी के नाम पे, और आपस में ही भिड़ते रहते हैं, भिड़ते रहते हैं तो मतभेद होते हैं, अशांति पैदा होती रहती है। आज जाति भेद, आरक्षण आदि बातें राजनीति की ही then है। आप ज़्यादातर देखेंगे कि जितना जैसे ही राजनीति बढ़ रही है वैसे ही जाति पाति भेद भाव ये ज़्यादा बढ़ रहे हैं और धर्म के नाम पर दंगे, लड़ाई झगड़े बढ़ते चले जा रहे हैं। यदि राजनीति देश के विकास का कार्य करती तो भारत की स्थिति ही अलग होती। पिछले 20 वर्षों में भारत जैसे देश में संयुक्त परिवार का हास हुआ है। हमने देखा है कि पहले लोग जो है ज्वाइंट फैमिलीज में रहा करते थे, लेकिन आज ज्वाइंट फैमिलीज देखने को भी नहीं मिलती, बहुत ही रेयर ज्वाइंट फैमिलीज देखने को मिलती हैं। ये स्वयं में बहुत बड़ी बात है। संयुक्त परिवार आज के समय में मनुष्य के लिए बहुत आवश्यक है, क्योंकि उसकी सर्वप्रथम शिक्षा, संस्कार, विकास, चरित्र का विकास इत्यादि परिवार के मध्य रहकर ही होता है। आज लोगों के चरित्र का जहां हास हो रहा है तो इस समय संयुक्त परिवार की इंपॉर्टेंस बढ़ जाती है, क्योंकि यहाँ पर बड़े बुजुर्ग जो बच्चों को प्राथमिक संस्कार आपको देते हैं वो हमें संयुक्त परिवार से ही मिल पाता है। क्योंकि आजकल समय आप देखते हो कि पेरेंट्स जो हैं मोस्टली पेरेंट्स वर्किंग में रहते हैं, तो घर में देखने के लिए कोई नहीं, बच्चे अपनी मर्जी से काम करते हैं। तो ऐसे में अगर पेरेंट्स घर पर रहते हैं, मतलब ग्रैंड पेरेंट्स रहते हैं, तो वो बच्चों की देखभाल तो करते ही करते हैं, लेकिन साथ में अच्छे संस्कार भी देते हैं, उनका अच्छा डेवलपमेंट होता है। और अगर ऐसा होगा तो आगे जाकर हमारे समाज का विकास हो पाएगा। इसके परिणाम हमें आसपास दिखाई दे रहे हैं। इससे मनुष्य को सामाजिक तौर पर ही नहीं, अन्य तौर पर भी नुकसान झेलना पड़ रहा है संयुक्त परिवार के ना होने पर। लेखक कहता है कि साहित्य और राजनीति ऐसा कोई साधन विकसित नहीं कर पाया जिनसे संयुक्त परिवार के विघटन को रोका जाए। परिणाम आज वे समाप्त होते जा रहे हैं। इससे समाज को को, को ही नहीं देश को भी नुकसान हो रहा है। मतलब न साहित्य न राजनीति हमारे संयुक्त परिवारों को के लिए कोई कार्य नहीं कर रही, इससे संयुक्त परिवार नष्ट होते जा रहे हैं। तो जब पहले तो परिवार को नुकसान होगा, फिर समाज को होगा, देश को होगा, हर तरीके से नुकसान होगा। तो इसलिए संयुक्त परिवारों का टूटना कहीं ना कहीं देश के टूटने की कगार पर आ जाता है। इस पाठ में लेखक व्यक्ति को असामान्य और असाधारण मान्यता है। उसके पीछे कारण था, उसके अनुसार जो व्यक्ति अपने एक विचार या कार्य के लिए स्वयं और अपनों को त्याग सकता है वह असामान्य तथा असाधारण व्यक्ति है। तो यहाँ पर असामान्य और साधारण किसको माना है? इन्होंने माना है वो जो अपने स्वार्थ के लिए अपने परिवार को त्याग दे, तो जाहिर सी बात है वो व्यक्ति असाधारण या असामान्य ही होगा। वह अपने मन से निकलने वाले उग्र आदेशों को निभाने का मनोबल रखता है, ऐसा प्रायः साधारण लोग कर नहीं पाते। वह सांसारिक समझौते करते हैं और एक ही परिपाटी में जीवन बिताते रहते हैं। मतलब जो नॉर्मल व्यक्ति होता है वो क्या करता है, उसके जीवन में जितने भी संघर्ष आ रहे हैं उनको झेलते हुए जीता रहता है। लेकिन असाधारण व्यक्ति क्या होता है, उसके मन में जो उग्र विचार आते हैं वो उनका पालन करने के लिए समाज से भी लड़ जाता है। तो ये है असाधारण और असामान्य मनुष्य। ऐसा व्यक्ति ही असामान्य और असाधारण होता है। इसमें लेखक ने दो मित्रों के स्वभाव और उनके समय के साथ बदलने वाले व्यवहार को बताया है। अब इसको इन्होंने उदाहरणता अपने दो मित्रों के सामने के जरिए उन्होंने हमारे सामने रखा है, जो आज के आधुनिक समय में होता आ रहा है। प्रस्तुत पाठ में मुक्तिबोध जी स्वयं और मित्र के बीच के अंतर को बताया है, मतलब उनका और उनके मित्र के बीच के अंतर को वो बता रहे हैं। मित्र सांसारिक खुशियों से दूर हो जाता है और हमेशा असफलता मिलने के कारण उसके व्यवहार में निर्दयता और क्रूरता आ जाती है। लेकिन लेखक शांत और अच्छे आचरण वाला होता है, जिसे दूसरों को खुश करना अच्छा लगता है, लेकिन मित्र बिल्कुल अलग होता है। तो यहाँ पर उन्होंने क्या बताया, उनका मित्र क्या है, उसके जीवन में जितनी असफलताएं मिलती जा रही थी वो उतना ही निर्दयता और क्रूर होता जा रहा था। लेकिन इसके अपोजिट मित्र, अब यहाँ पर व्यवहार का बात थी, उसका व्यवहार निर्दयी और क्रूर हो गया था। लेखक का व्यवहार क्या था, सभी को प्रसन्न करना। और मित्र मुक्तिबोध के बिहेवियर से बिल्कुल ही अपोजिट था। तो दोनों में अब ये क्यों हुआ, कारण था संयुक्त परिवारों में पलन के कारण, कि लोगों को संस्कार कैसे मिलते हैं, क्या होता है, इसी कारण लोगों के व्यवहार में बदलाव आता है। बदलाव आता है तो आगे उसी हिसाब से उसके जीवन की सफलताएं उसके ऊपर डिपेंड करती हैं। भाई निर्दयी क्रूर होगा तो उसको सफलताएं इतनी नहीं मिल पाएंगी।
उसके अपोजिट लेखक का क्या हुआ, उन्होंने उनके अप, अपना उनका जो बिहेवियर था वो सौम्य था, शांत था और वो अपने जीवन में सफलताएं प्राप्त कर रहे थे। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर नए और पुराने का आपको पूरी तरीके से बताया। अब पुराना तो हमारा संयुक्त परिवार है, नया हमारी आधुनिकता न्यूक्लियर फैमिली है, ये भी हमने इसी तरीके से आपको पूरा क्लियर कर दिया। तो चैप्टर क्लियर हो गया। अब आते हैं प्रश्न पे। प्रश्न संख्या एक है, लेखक को वर्षों बाद अपने मित्र से मिलकर कैसा लगा? तो यहाँ पे उन्होंने दो मित्रों के बारे में जो बताया, वो बहुत दिनों बाद अपने मित्र से मिले थे। तो अब जब मिले थे तो उन्हें अपने मित्र के व्यवहार में बहुत बदलाव लगा था। लेखक को वर्षों बाद अपने मित्र से मिलकर ऐसा लगा कि वह उसका उल्का पिंड की भांति है, यानी कि पास आता है और निकल जाता है, जो सैकड़ों वर्षों के अवकाश के बाद सूर्य के पास आकर एक चक्कर लगाकर पुनः अपने आकाश मार्ग पर निकल गया हूँ। मतलब वो मित्र उनके पास आया, उनके पास चक्कर लगाया और फिर से वो अपने कार्य में व्यस्त हो गया। लेखक अपने मित्र के सुदूर यात्रा की कीमत भली भांति जानता था। उसके किन्हीं अप्रत्याशित संघर्षों में किसी प्रकार टूट फूट व धूल बनता हुआ खरबों मील दूर से के किसी अंधेरे सूर्य में खो गया था। कहने का तात्पर्य था, उनका मित्र जब आज वर्षों बाद उनसे मिला और मिलकर उनसे दूर हो गया तो उन्हें यह एहसास हुआ कि जैसे उल्का पिंड आता है, सूर्य का चक्कर लगाता है, चला जाता है, उसके पीछे धूल करने रहती हैं। मतलब यहाँ पर क्या होता है कि उसके अंदर बहुत बदलाव आ चुके हैं। ये चीज़ उन्होंने इस उल्का पिंड के उदाहरण के माध्यम से समझाया। प्रश्न संख्या दो है, लेखक को अपने और अपने मित्र के बीच आई दूरियां कैसी लगती थी? यानी कि भाई पहले तो वो दोनों बहुत करीब होते हैं, लेकिन आज जब वर्षों बाद मिले तो उनके अंदर बहुत सारी दूरियां आ गई थी। ये दूरियां उनको कैसी, भाई किसी को भी अच्छी नहीं लगेंगी, तो उनको भी नहीं अच्छी लगती थी, उन्हें भी बुरा लगता था। तो लेखक को जब जब अपने और अपने मित्र के बीच की दूरियों का भान होता तब उसे अच्छा लगता और साथ ही बुरा भी लगता। अच्छा भी लग रहा था और बुरा भी लग रहा था। अच्छा इसलिए लगता कि दूरी हमारी गति को एक चुनौती देती थी और बुरा इसलिए कि मित्रों के बीच आई दूरी उसे खटकती थी। मतलब जब हम किसी से दूर होते हैं तो हमें मिलने की एक चुनौती होती है, पास आने की चुनौती होती है। तो इसलिए खुशी थी कि हमारे अंदर बहुत ज़्यादा कंपटीशन भर दिया था, सफलता पाने का जो एक कॉम्पिटिटिव होती है फीलिंग होती है वो आ चुकी थी। लेकिन अब चूंकि वो हमारा मित्र था, दूर चला गया था, तो ये हमें बुरा भी लगता था। लेखक के अनुसार दूरियों पर विजय पाना मानव स्वभाव है, वह एक साहस रोमांच है। अब हमें एक दूसरे को फिर से खोजना पाना है। लेखक को लगता था कि यदि दूरियां नहीं आती तो वह उससे आच्छानी यानी ढका हुआ हो जाता, यानी कि अगर उसके बीच ये दूरियां नहीं आती तो वो शायद उसी मित्र के ही आगोश में डूबा रहता, उसको पता ही नहीं होता कि भाई मित्र से बिछड़ना क्या होता है, उस एहसास के तले ही वो छिपा हुआ रहता।
इसीलिए लेखक इन दूरियों से खुश भी था और दुखी भी। वो खुश भी इसलिए था क्योंकि हम एक दूसरे को पाने की कोशिश करते, और दुखी इसलिए था कि भाई उनके बीच इतनी दूरियां आई क्यों। प्रश्न संख्या तीन है, लेखक को अपने मित्र की कौन सी प्रवृत्ति से बैर था? यानी कि उसे बिल्कुल नफरत थी उसकी जो आदत थी उससे। क्या है, लेखक की दृष्टि में उसका मित्र असाधारण और असामान्य था, क्रूर था तथा निर्दयता भी उसमें थी। मतलब ये चीजें उसे अच्छी नहीं लगती थी। वह अपनी धुन, अपने एक विचार या एक कार्य पर सबसे पहले खुद को और उसके साथ लोगों को कुर्बान भी कर सकता था। यानी कि उसका तात्पर्य था कि अगर वो किसी चीज के लिए आए तो वो अपने आप को, अपने मित्र के, अपने आसपास के लोगों को, सभी को उसको कुर्बान करने के पीछे पड़ा रहता था। इस भीषण त्याग के कारण उसके अपने आत्मियों का उसके विरुद्ध युद्ध होता और वह उसकी क्षति को बर्दाश्त कर लेता। अब जाहिर सी बात है, इसमें क्या होगा, हमारे जितने आदमी होंगे उनसे हमारा मतभेद होगा, संघर्ष होगा, और अगर वो हमसे दूर चले जाते हैं तो हमें तकलीफ तो होती है। लेकिन लेखक के मित्र के साथ क्या होता था, दूर जाते थे वो शांत होकर इस क्षति को बर्दाश्त कर लेते थे। जब उसका मित्र राजनीति में उतरा तो लेखक ने उस पर आरोप लगाया कि यह उसका पलायन है, यानी कि वो अपने रिश्तों से भाग रहा है, वो अपने उत्तरदायित्व वहन ना करने की प्रवृत्ति है, यानी कि उसकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो उनको वह वो निभाना नहीं चाहता है। लेखक को अपने मित्र की इसी प्रवृत्ति से बैर था, अर्थात वो अपने किसी एक विचार को लेकर संघर्ष करने को तैयार था, यहाँ तक कि अपनों से भी भिड़ जाता था और अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को भी निभाने का मद्दा नहीं रखता था। यही प्रवृत्ति लेखक को बुरी लगती थी अपने मित्र की। प्रश्न संख्या चार है, लेखक ने स्वयं और अपने मित्र को दो ध्रुवों का भेद क्यों कहा? उन्होंने बताया दो अलग, अब आपको भी पता है उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव है, तो अब यहाँ पर क्यों ऐसा उन्होंने बताया, इन दो ध्रुवों का भेद अपने इतना अपोजिट क्यों बताया? लेखक मात्र सामान्य होता हुआ भी नामी गिरामी था, मतलब बहुत ही वो नॉर्मल लाइफ जीते थे लेकिन तब भी बहुत फेमस थे। वह जमीन व समाज में यशस्वी और प्रतिष्ठित कहलाया, परंतु फिर भी स्वयं को अपने मित्र के समक्ष हीन समझता था। अब यहां पर तक क्या कि वो बहुत फेमस थे लेकिन अपने मित्र के आगे अपने आप को बहुत ही हीन समझते थे। लेखक जो भी काम करता वह दूसरों की खुशी के लिए और उसका मित्र कार्य शक्ति में आत्मीय प्रकटीकरण के की एक निर्द्वंद शैली अपनाकर काम करता था। मतलब लेखक जो काम करते वो क्या करते, अपनों को खुश करने के लिए, और जो उनका अपना मित्र था वो क्या करता था, अपने आप को प्रकट करने के लिए अपने से ही लड़ाई करता था। ठीक है, निर्द्वंद मतलब जो है अपने आप को प्रकट करने के लिए जो भी लड़ाई होती थी उसको संपन्न करता था और तब अपने आप को प्रकट करता था।
इसलिए वह नामहीन था। क्यों? क्योंकि भाई हर किसी से अगर हम भिड़ते रहेंगे, संघर्ष करते रहेंगे, तो जाहिर सी बात है कि हर कोई हमारे विरुद्ध हो जाएगा, तो हमारा नाम तो नहीं हो पाएगा। उसी उसी के विरुद्ध हमारे लेखक क्या थे, बहुत ही अपना के समझ बूझ के काम करते थे और इसीलिए वो प्रसिद्ध थे। लेखक को उसकी स्थिति देखकर बहुत दुख होता, लेकिन उसका मित्र अब उसकी यशस्विता को स्वीकार ना कर पाता, इसलिए लेखक ने अपने अनुभव पर यह निष्कर्ष निकाला कि उन दोनों मित्रों के में दो ध्रुवों का भेद था। अब लेखक को इस बात को अपने मित्र के व्यवहार को देखकर बड़ा दुख होता था और लेखक बहुत फेमस थे, ये चीज़ उनका मित्र एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा था। तो ये चीज़ें जो हैं उनको क्या बना रहा था, दोनों ध्रुवों का भेद बताना था। मतलब दोनों के बिहेवियर में, उनके एक्सेप्टेंसेस में बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस थे, इसलिए लेखक ने उन्हें दो ध्रुवों का भेद बताया है। तो इस क्वेश्चन के साथ हमारा ये चैप्टर पूरा फिनिश हो जाता है, यानी कि फटाफट हमने इस चैप्टर के मेन मेन पॉइंट्स को रिवीजन कर लिया कि लेखक इसमें इस पार्ट में हमको समझाना क्या चाह रहे हैं, हमने पूरा डिटेल में कर लिया। अब जब भी टेस्ट या एग्जाम हो फटाफट वीडियो देखिए और जाइए अपना टेस्ट या एग्जाम दीजिए। लेकिन याद रखिएगा कि अगर आप पहली बार इस चैप्टर को पढ़ रहे हैं तो डिटेल एक्सप्लेनेशन की तरफ पहले जाइएगा, फिर आप इसको पढ़िएगा, तो ये आपको टोटली क्लियर हो जाएगा। तो ये जो हमारा चल रहा है आपका, हम पढ़ रहे थे अपना वन शॉट रिवीजन। तो वन शॉट रिवीजन हम देखें कैसे, कहाँ पर देखें, क्या करें, या अगर इस चैप्टर का हम डिटेल एक्सप्लेनेशन देखना चाहते हैं तो हम कहाँ देखें। तो उसके लिए सिंपल है, आपको हमारे चैनल magnet brains पर आना है। जैसे ही आप यहाँ पर आओगे तो आपके सामने जो पेज ओपन होगा उसमें आपको दिखेगा cbse इंग्लिश मीडियम। तो आप cbse इंग्लिश मीडियम जैसे ओपन करोगे उसके बाद आपको अपनी क्लास सेलेक्ट करनी होगी। अब आपकी क्लास क्या है, इलेवेंथ। तो आप इलेवेंथ को क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे इलेवेंथ में पढ़ाए जाने वाले सारे ही आपके सब्जेक्ट्स आ जाएंगे। तो जो भी सब्जेक्ट आपको पढ़ना है आपको वहाँ पर वॉच now लिखा हुआ है। अब मान लीजिए आपको हिंदी अगर देखना है तो वहाँ पर आप वॉच now लिखा है उसको आप क्लिक करोगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पर देखिए हिंदी की पूरी प्लेलिस्ट आ जाएगी। तो जो भी बुक पढ़नी है आपको, जो भी चैप्टर पढ़ना है आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने वीडियो स्टार्ट हो जाएगा इस तरीके से। वीडियो देखिए, अपनी सभी डाउट्स को क्लियर कीजिए, लेकिन ध्यान रखिएगा कि आप जब भी जो भी, जैसे आप पहली बार पढ़ रहे हैं तो आप डिटेल एक्सप्लेनेशन देखेंगे, ncert सोल्यूशन देखेंगे। इसके अलावा हमारा सारा ही मटेरियल एमसीक्यूज़ भी है, वन शॉट भी है, टेस्ट पेपर्स भी हैं, बहुत सारा कुछ है। तो आप अपने रिक्वायरमेंट के अनुसार से सारे वीडियोस देखते जाइए और जितनी बार भी देखना हो उतनी बार देखिए, क्योंकि ये 100% फ्री एजुकेशन प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर आपसे कुछ भी पेमेंट नहीं लिया जाता है। जो भी वीडियो जितनी बार आपको देखना है बिल्कुल टोटली फ्री, सारा कंटेंट टोटली अरेंज है, कहीं इधर उधर आपको परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। इसीलिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching, bye bye.